हेलो एस्पायरेंट्स, कैसे हो सब? बढ़िया। आज अपन करने वाले हैं मानव स्वास्थ्य तथा रोग की NCERT Reading करने वाले हैं। बिल्कुल डिटेल में अपन करने वाले हैं, जैसे अपन करते आ रहे हैं बाकी चैप्टर्स की, वैसे ही इस चैप्टर की करेंगे। लेक्चर स्टार्ट करने से पहले कुछ बातें बता देता हूं मैं आपको। इस चैप्टर को अपन दो भागों में करने वाले हैं। जो मैक्सिमम पार्ट है वो अपन इस लेक्चर में कर लेंगे और कुछ भाग जो बचेगा वो अपन अगले लेक्चर में कर लेंगे, ठीक है। तो दो पार्ट्स में इसको करेंगे। बड़ा चैप्टर है तो एक, एक वीडियो के चक्कर में मैं लेंथ बहुत लंबी नहीं करने, करना चाहता, क्योंकि फिर बोरिंग हो जाता है, आप भी पूरा नहीं देख पाओगे फिर, ठीक है। इसलिए मैं दो पार्ट्स में इसको करने वाला हूं, ठीक है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले कुछ रिक्वेस्ट कर लेता हूं, कुछ बातें बता देता हूं आपको। डिस्क्रिप्शन में जी ऐप का लिंक दे रखा है, वहां उसको डाउनलोड कर लो। उस पर आपको फ्री ऑफ कॉस्ट बायोलॉजी की टेस्ट सीरीज मिल जाएगी जो आप फ्री में दे सकते हो और अपनी तैयारी जो है उसको भी आप जांच परख सकते हो। बढ़िया क्वेश्चन है टेस्ट में, हल्के क्वेश्चन नहीं है। फिर बात करें, एक और लिंक है आपको Telegram चैनल का, वहां पर भी ज्वाइन कर लीजिएगा। कब क्लास होनी है कब नहीं होनी वो सारी बातें आपको पता लग जाएंगी। और एक छोटी सी रिक्वेस्ट और, वीडियो को लाइक जरूर से कर दीजिएगा। बिना सब्सक्राइब किए कर, कर, किए हुए देख रहे हो तो सब्सक्राइब भी कर लेना और कमेंट सेक्शन में कमेंट भी कर देना। चलो अब शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की। मानव स्वास्थ्य तथा रोग, ठीक है। स्वास्थ्य क्या है यार, किसको कहेंगे स्वास्थ्य अपन बताओ, किसको कहेंगे स्वास्थ्य? भाई स्वास्थ्य ऐसा थोड़ा ना किसी के अंदर कोई जो अपन को फिजिकली फिट दिखे नहीं, उसको स्वास्थ्य नहीं कहते। जो हर एक चीज में, हर एक चीज में, चाहे वो सोशली हो, इमोशनल हो, चाहे वो फिजिकली हो, मेंटल, हर एक चीज में अगर वो फिट है तो उसको अपन हेल्दी कह सकते हैं, ठीक। यार शुरुआत में जो है ना, पुराने टाइम में बहुत टाइम तक यह माना जाता था, चाहे वो आयुर्वेद सिस्टम हो, ठीक है, इंडियन आयुर्वेदा सिस्टम हो, चाहे जो ग्रीक थिंकर्स हो जैसे हिपोक्रेट्स हैं, इनका यह मानना था कि जिस भी पर्सन के अंदर काला पित्त होगा वो हॉट पर्सनालिटी का व्यक्ति होगा। तो कैसा होगा? हॉट होगा, मतलब उसके बुखार होगी, ऐसा मानना था पहले, ठीक है। ये पहले बातें NCERT में है कि भैया जिसके अंदर काला पित्त है उसको क्या है, बुखार है, हॉट है, ठीक। बाद में एक साइंटिस्ट आए विलियम हार्वे, उन्होंने ब्लड सर्कुलेशन की खोज करी और फिर उन्होंने कहा कि ये ब्लैक बाइल का नहीं, इसमें जो फ्लूइड होता है, जो इंसान के अंदर जो द्रव होता है वो ब्लड होता है। ये बात कही विलियम हार्वे ने। फिर विलियम हार्वे ने लिया थर्मोमीटर और जांच करके बता दीजिए इसमें तो ब्लैक बाइल भी है, फिर भी इसके तो बुखार नहीं, इसका तो टेम्परेचर नॉर्मल है जी, आप होट बता रहे थे इसको, ठीक है। तो फिर बाद में आ, वो चीजें जो है वो डिस्कार्ड हो गई। अब इसके बारे में बात करेंगे। ये जो मैंने आपको बताया, जो काले पित्त वाली बात बताई, ये जो काले पित्त वाली बात है इसको कहते हैं गुड ह्यूमर हाइपोथेसिस कहते हैं इसको, ठीक है, अच्छे, अच्छी तरल परिकल्पना हिंदी में, ठीक है। अब इसके बारे में बात करते हैं, पहले मैं नोट्स में लेके जाऊंगा, पहले अपन नोट्स थोड़ा सा समझते हैं, फिर अपन NCERT को समझते हैं, ऐसे अपन कर रहे हैं, ठीक है। अच्छे तरल की परिकल्पना, ठीक है, गुड ह्यूमर हाइपोथेसिस इंग्लिश में कहते हैं इसको। भारतीय आयुर्वेद तंत्र, ठीक है, इंडियन आयुर्वेद जो सिस्टम है उसका, और ग्रीक जो थिंकर्स थे जैसे हिपोक्रेट्स। हिपोक्रेट्स कौन है भाई? हिपोक्रेट्स का नाम आपने सुना होगा और मेडिकल कॉलेज में जाओगे तो सुनोगे इसका नाम, इनका नाम, ठीक है। हिपोक्रेट्स कौन है? फादर ऑफ मॉडर्न मेडिसिन। कौन है? फादर ऑफ मॉडर्न मेडिसिन, ठीक है। जो मॉडर्न मेडिसिन आप पढ़ोगे एलोपैथी, ठीक है, उसके फादर हैं हिपोक्रेट्स, ठीक है। इनका मानना यह था, इंडियन आयुर्वेद सिस्टम का भी यही मानना था कि जिस व्यक्ति के अंदर काला पित्त है, काले पित्त वाला, ब्लैक बाइल वाला जो व्यक्ति है, ठीक है, बाइल को हिंदी में पित्त, ठीक है, तो काले पित्त वाला जो व्यक्ति है उसको वो होट रहेगा, बुखार हो रहेगी उसको, ठीक है। बाद में इस जो ये अच्छी तरल की परिकल्पना जो थी इसको गलत सिद्ध कर दिया गया, किसके द्वारा? विलियम हार्वे द्वारा इसको गलत प्रूव कर दिया गया। कौन साइंटिस्ट थे? विलियम हार्वे। इन्होंने किसकी खोज करी? इन्होंने खोज करी रक्त परिसंचरण की, ब्लड सर्कुलेशन की इन्होंने खोज करी, और उन्होंने कहा कि जो द्रव आप बता रहे हो, जो तरल आप बता रहे हो वो बाइल नहीं है, वो क्या है? वो रक्त है। वो रक्त परिसंचरण की इन्होंने खोज करी और इन्होंने थर्मोमीटर का उपयोग किया और बता दिया कि जी आप बता रहे हो काले पित्त वाली बात की जिस पर्सन के अंदर, जिस व्यक्ति के अंदर काला पित्त होगा उसको बुखार रहेगी या फिर वो हॉट पर्सनैलिटी का रहेगा। तो इन्होंने विलियम हार्वे ने क्या किया, ऐसा व्यक्ति चुना जिसके अंदर काला पित्त था और फिर उसका थर्मोमीटर से चेक किया तो उसकी बुखार नहीं थी, हॉट पर्सनैलिटी का वो नहीं था। तो यहां पर क्या है, इसको जो इनकी परिकल्पना थी उसको गलत सिद्ध किया गया। अब NCERT पे आ जाते हैं। आ जाओ। एक लंबे समय तक स्वास्थ्य को शरीर, ठीक है, मन की ऐसी स्थिति, शरीर और मन की ऐसी स्थिति माना गया जिसमें देह की कुछ तरलों, ठीक है, जिसको अपन ह्यूमर कहते हैं, तरल को हिंदी इंग्लिश में ह्यूमर, ह्यूमर का संतुलन बना रहता है। प्राचीन यूनानवासी जैसे कि हिपोक्रेट्स, ठीक है, और चिकित्सा का भारतीय आयुर्वेद तंत्र का भी यही दावा करते थे। ऐसा माना जाता था कि काले पित्त, ब्लैक बाइल वाला व्यक्ति गर्म व्यक्तित्व वाला वाले होते हैं, मतलब ओड पर्सनैलिटी वाले व्यक्ति होते हैं और उन्हें बुखार होता है, और उनको बुखार होता है, ठीक है, ये बात मैंने आपको बता दी। इस प्रकार के निष्कर्ष का कारण मात्र विमर्शी विचारधारा थी, ठीक है। विलियम हार्वे द्वारा प्रयोगात्मक विधि अपनाते हुए रक्त परिसंचरण की खोज करी गई, ठीक है। विलियम हार्वे ने क्या किया, प्रयोगात्मक एक्सपेरिमेंटल जो है अप्रोच अपनाई उन्होंने, और उन्होंने क्या, किसकी खोज करी, रक्त परिसंचरण, ब्लड सर्कुलेशन की उन्होंने क्या करी, खोज कर दी, ठीक।
और थर्मोमीटर का उपयोग करते हुए काले पित्त वाले व्यक्ति के शरीर का तापमान पर सामान्य दर्शाने से स्वास्थ्य की अच्छे तरह की परिकल्पना हाइपोथेसिस को गलत सिद्ध कर दिया गया, ठीक है। उन्होंने फिर क्या किया, जिस पर्सन के अंदर काला पित्त था उसका थर्मोमीटर से जी चेक कर लिया और उसमें थर्मोमीटर में नॉर्मल आ गया, तो फिर उनकी जो अच्छे तरह की जो परिकल्पना थी वो क्या हो गई, गलत सिद्ध हो गई, ठीक। कुछ वर्षों के बाद जैविकी ने बताया कि तंत्रिका तंत्र, जो तंत्रिका न्यूरल सिस्टम अपना, ठीक है, न्यूरल कंट्रोल सिस्टम जो है, और जो आपका अंतःस्रावी जो तंत्र है, ठीक है, जिसमें आपका एंडोक्राइन सिस्टम आ गया, जिसमें आपकी हार्मोन्स आ गए, ठीक है, एंडोक्राइन सिस्टम हमारे प्रतिरक्षा तंत्र, इम्यून सिस्टम को प्रभावित करते हैं, ठीक है, और हमारा प्रतिरक्षा तंत्र हमारे स्वास्थ्य को बनाए रखता है। इस प्रकार मन और मानसिक अवस्था हमारे स्वास्थ्य पर असर डालती है। बिल्कुल सही बात है, मन और मानसिक अवस्था जो है हमारे शरीर पर बिल्कुल असर डालती है। अपना जो न्यूरल सिस्टम है, जो दिमाग वाला, और जो अपना एंडोक्राइन सिस्टम है, जो ग्रंथियों वाला जो सिस्टम है, ये जो है अगर प्रॉपर कर, सही से काम नहीं करेंगे तो कहीं ना कहीं हमारा इम्यून सिस्टम जो है वो प्रभावित होता है। इसलिए ठीक है, मानसिक, मानसिक और ठीक है, मन और मानसिक जो अवस्था है, ठीक है, वो हमारे स्वास्थ्य, स्वास्थ्य पर असर डालती है। निसंदेह स्वास्थ्य निम्नलिखित बातों से प्रभावित होता है। आ जाओ नोट्स में वापस, ठीक है, यहाँ तक समझ में आई बातें, बिल्कुल नॉर्मल बातें थी, एकदम समझ में आ गई बातें। चलो आगे बढ़ते हैं। स्वास्थ्य प्रभावित होता है, किस किस चीजों से स्वास्थ्य प्रभावित होता है सबको पता आपको। पहला आनुवांशिक विकार। देखो स्वास्थ्य किस किस से प्रभावित हो सकता है, आनुवांशिक विकार। आनुवांशिक विकार मतलब जेनेटिक डिसऑर्डर, ठीक है भाई, जीन्स में ही, ठीक है, उसको विरासत में ही कुछ मिल गई बीमारी। मान लो कोई बच्चा जन्मा है, ठीक है, और उनके जीन्स में ही कुछ ऐसी बीमारी है, ठीक है, जेनेटिक डिसऑर्डर उसको मिल गया, भाई उसमें बच्चे की कोई गलती है क्या? नहीं है, उसको जेनेटिक आनुवांशिक विकार उसको मिल गया, ठीक है, तो ये क्या है, उसकी स्वास्थ्य को प्रभावित करेगा या नहीं करेगा? अरे करेगा या नहीं करेगा? करेगा भैया बिल्कुल, ठीक है। दूसरा है संक्रमण। किसी इंसान को कोई संक्रमण हो गया, कोई इंफेक्शन हो गया, तो ये क्या है, उसको अगर किसी को इंफेक्शन हुआ है तो उसके स्वास्थ्य को प्रभावित करेगा या नहीं करेगा? भैया करेगा, ठीक बात है। तीसरा है स्वास्थ्य को प्रभावित करने वाला क्या है, जीवन शैली। आपकी लाइफस्टाइल कैसी है, आपकी जीवन शैली कैसी है, ये इस पर भी आपका स्वास्थ्य जो है वो निर्भर करता है। भैया कैसे, आप कब सो रहे हो, कब उठ रहे हो, कब खा रहे हो और कब नहीं खा रहे, क्या खा रहे हो क्या नहीं खा रहे हो, इन सारी बातों पर भी क्या है डिपेंड करती है, करता है आपका स्वास्थ्य। कब नहा रहे हो आप, कितने दिनों से नहा रहे हो, ठीक है, धुले हुए कपड़े पहन रहे हो या नहीं पहन रहे, इन बातों से भी क्या है, इस इन बातों पर भी निर्भर करता है क्या आपका स्वास्थ्य। आसपास अपने सफाई कर रहे हो या नहीं कर रहे, ठीक है, इस बा-, इन बातों पर भी आपका स्वास्थ्य जो है वो निर्भर करता है। तो लाइफस्टाइल के अंदर हर एक चीज आ गई, आपकी जीवन शैली किस प्रकार की है, आप रोजमर्रा की जो आपकी जिंदगी है वो किस प्रकार की है, आप कहां रह रहे हो, ठीक है, वो जगह किस प्रकार की है, इन सारी बातों पर क्या है आपका स्वास्थ्य जो है वो निर्भर करता है। अरे ठीक बात है क्या? ठीक, तो ये तो आपको पता लग गया। चलो यहां तक NCERT मारेंगे, आ जाओ। स्वास्थ्य निम्नलिखित बातों से प्रभावित होता है, देखते हैं कौन कौन सी। पहला आनुवांशिक विकार बताया मैंने अभी आपको, जेनेटिक डिसऑर्डर। ये अपूर्णताएं जिनको लेकर बच्चा जन्मता है, ठीक है, ये वो अपूर्णताएं हैं जिनको लेकर बच्चा जन्मता है। भाई उनको उसको अपने जीन्स में मिली है वो चीजें, विरासत में वो चीजें मिली हैं, बच्चे का इसमें कोई रोल नहीं है, लेकिन उसको वो बीमारी तो मिली गई ना, उसको वो बीमारी तो मिली गई, तो अब वो है उसका स्वास्थ्य तो बिगड़ा ही रहेगा, ठीक है। और वे अपूर्णताएं जो बच्चे को जन्म से ही मां बाप से वंशागत रूप से मिलती हैं, ये क्या होगी आपकी आनुवांशिक विकार। पहला आपको पता लग गया कि इसे स्वास्थ्य जो है वो प्रभावित होता है, बिल्कुल होता है। दूसरा है संक्रमण, ठीक है, संक्रमण और हमारे जीवन की शैली, जिसमें जो खाना हम खाते हैं, पानी हम पीते हैं, जो विश्राम हम शरीर को देते हैं, रेस्ट जो हम देते हैं, और जो व्यायाम, ठीक है, हम करते हैं, और जो व्यायाम तो अपन करते नहीं, एक्सरसाइज कहाँ करते हैं अपन, करते हो क्या? कौन कौन करता है? कमेंट सेक्शन में कमेंट बताना भाई, कौन कौन करता है तुम लोगों से एक्सरसाइज कर लिया करो यार थोड़ी बहुत, मैं भी कर रहा हूं थोड़ी बहुत, ठीक है। जो स्वभाव हमारे भीतर है और जिनकी हमें कमी है आदि शामिल है, ठीक बात है। ये सारी चीजें मैं आपको बता चुका हूं, इन सब चीजों से आपकी जो है हेल्थ जो है आपकी प्रभावित होती है। चलो, हम सभी स्वास्थ्य शब्द का प्रयोग धड़ल्ले से करते हैं, ठीक है, बिल्कुल हर चीज में अपन स्वास्थ्य बात तो बोल देते हैं, ठीक है। इसकी क्या परिभाषा है? परिभाषा बताओ भाई, स्वास्थ्य की क्या परिभाषा है? स्वास्थ्य का अर्थ मात्र रोग की अनुपस्थिति या अथवा शारीरिक स्वस्थता नहीं है। ये मैंने आपको चैप्टर स्टार्ट, ये, ये आज की जो वीडियो है ये स्टार्ट करते ही मैंने आपको बता दी थी कि स्वस्थ होना स्वास्थ्य का मतलब ये नहीं है कि आपके कोई रोग नहीं है या फिर आप फिजिकली फिट हो, ये सारी, ये इसको स्वास्थ्य अपन नहीं कहते, ये स्वास्थ्य की परिभाषा नहीं है, ठीक है। तो स्वास्थ्य का अर्थ मात्र रोग की अनुपस्थिति नहीं होता है, ठीक है, या अथवा शारीरिक स्वस्थता भी स्वास्थ्य नहीं है, ठीक है। इसे पूर्ण रूपेण शारीरिक, मानसिक और सामाजिक रूप से, रूप से, आ, के रूप में परिभाषित किया जा सकता है। मैंने आपको बता दिया था कि शारीरिक, मानसिक और सामाजिक रूप से जो हेल्दी होगा उसको अपन स्वस्थ व्यक्ति कह सकते हैं। जब लोग स्वस्थ होते हैं तो वे काम में अधिक सक्षम होते हैं। कोई व्यक्ति स्वस्थ होगा, ठीक है, तो वो काम में क्या होगा, अधिक क्या होगा, वही वो काम बढ़िया करेगा, ज्यादा बढ़िया करेगा, सक्षम करे, सक्षम रूप से काम करेगा, ठीक है। भाई किसी का फिजिकली तो फिट है लेकिन दिमाग खराब हुआ पड़ा है उसका, ठीक है, दिमाग उसका खराब हुआ पड़ा है, तो क्या वो काम ढंग से कर पाएगा? नहीं कर पाएगा। अरे मान लो उसका काम ही दिमाग का है, ठीक है, पूरे दिन बैठ के उसको कैलकुलेशन ही करनी है, लेकिन फिजिकली तो फिट दिख रहा है लेकिन दिमाग उसका खराब हुआ पड़ा है, कहां काम कर पाएगा? नहीं कर पाएगा। कोई ऐसा इंसान है जो फिजिकली मेंटली तो फिट है लेकिन वो क्या है, सोशल नहीं हो पाता, लोगों से बात नहीं कर पाता। तो कुछ काम ऐसे होते हैं, मान लो उसका काम क्या है, मार्केटिंग का काम है जी उसका, ठीक है, और फिजिकली फिट है, दिमाग बढ़िया है उसका, लेकिन लोगों से घुल मिल नहीं पाता, तो कहां से मार्केटिंग कर लेगा, कहां से वो अपना काम कर लेगा। अरे समझ में आ रही है नहीं आ रही बात? आ रही है, ठीक। तो जो आपके जो लोग स्वस्थ होते हैं, जिनके अंदर ये तीनों क्वालिटीज होती हैं, वे अपना काम जो है अधिक सक्षम होते हैं, ठीक है। इसमें उत्पादकता बढ़ती है और इससे क्या उत्पादकता बढ़ती है, जो भी जो काम कर रहा है अगर वो व्यक्ति पूरा स्वस्थ होगा तो वो बढ़िया से काम कर पाएगा और अपना काम अगर अच्छे से करेगा तो उसकी प्रोडक्टिविटी जो उत्पादकता जो है वो बढ़ेगी, वो काम बढ़िया करेगा, ठीक है। और आर्थिक संपन्नता आती है, जब काम बढ़िया होगा, उसका प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी, उत्पादकता बढ़ेगी तो पैसे भी आएंगे, ठीक है, तो आर्थिक संपन्नता भी जो है वो भी होगी। स्वास्थ्य, स्वास्थ्य से लोग का आयुकाल बढ़ता है, जो स्वास्थ्य, अगर स्वास्थ्य बढ़िया होगा, लोगों का स्वास्थ्य बढ़िया होगा तो क्या है, आयुकाल, उम्र भी बढ़ती है भाई, ठीक है, सही बात है। और शिशु तथा मातृ मृत्यु दर में भी कमी आती है, और स्वास्थ्य बढ़िया रहेगा तो शिशु मृत्यु दर और मातृ मृत्यु दर, ठीक है, उसमें भी क्या कमी आएगी। चलो आगे बढ़ते हैं। अच्छा स्वास्थ्य बनाए रखने के लिए संतुलित आहार अपन को लेना चाहिए, व्यक्तिगत स्वस्थता अपन को रखनी चाहिए, खुद को भाई नहाओ, रोज नहाओ, धुले हुए कपड़े पहनो, ये काम करने होते हैं रोज, ठीक है। सर्दी चल रही है लेकिन फिर भी नहाना रोज है, नहाना रोज होता है, ठीक है। चलो, और नियमित व्यायाम बहुत महत्वपूर्ण है, एक्सरसाइज वेक्सरसाइज करनी चाहिए भाई, ठीक है। शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य पाने के लिए अति प्राचीन काल से योग का अभ्यास किया जा रहा है। शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य जो है उसको बनाए रखने के लिए लोग पुराने टाइम से, बहुत पुराने टाइम से लोग योगा जो है, योग जो है वो कर रहे हैं, ठीक है। रोग और शरीर के विभिन्न प्रकारों पर उनके प्रभाव के बारे में जागरूकता, संक्रामक रोगों के प्रति टीकाकरण, है ना, प्रतिरक्षीकरण भी कहते हैं टीकाकरण को, ठीक है। अपशिष्टों वेस्ट का समुचित निपटान, रोगवाहकों वेक्टर्स का नियंत्रण एवं खाने पानी, खाने और पानी के संसाधनों का स्वच्छ रख रखाव अच्छे स्वास्थ्य के लिए आवश्यक है। ठीक बात है भाई, किसी को रोग हो गया तो अपन किसी उस रोग का क्या बना लेंगे, टीका बना लेंगे, ठीक है, तो उससे क्या वो रोग कंट्रोल में हो सकता है। उसके अलावा अपन अपने आसपास सफाई रखेंगे, जो वेस्ट प्रोडक्ट है उनको ढंग से अपन क्या करेंगे, डिस्पोज करेंगे उनको, मतलब खुले में नहीं छोड़ेंगे भाई वेस्ट मटेरियल है उसको, ठीक है। उसके अलावा जहां पर मक्खियां मच्छर हो रहे हैं, है ना, उस एरिया को अपन क्या है थोड़ा साफ सुथरा रखेंगे, साफ बढ़िया से रखेंगे तो, तो क्या है कि वहां पर आ, वो मक्खियां मच्छर ये सारी चीजें नहीं आएंगी, ठीक है। और इससे क्या होगा, इससे होगा ये कि जो है रोग जो है वो कम से कम फैलेंगे। एक जो है खाने पीने की जो चीजें हैं उनको अपन ये ऐसा सुनिश्चित करेंगे कि वहां पर कम से कम जो है आ, वो दूषित हो, ठीक। आगे बढ़ते हैं, पहले नोट्स में आते हैं फिर अपन इधर आएंगे। रोग की बात करते हैं, डिजीज की बात करते हैं। तो डिजीज यार दो प्रकार की होती है, रोग जो है वो दो प्रकार के होते हैं भैया, कौन कौन से? एक होते हैं संक्रामक रोग और दूसरे होते हैं आपके असंक्रामक रोग। संक्रामक रोग को इंग्लिश में कहते हैं इंफेक्टियस डिजीज और असंक्रामक रोग को कहते हैं इन्फेक्टियस डिजीज, ठीक है। संक्रामक रोग आप नाम से पता लग रहा है संक्रामक है, मतलब एक एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में क्या हो सकता है, वो संचारित हो सकता है। एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में क्या हो सकता है, संचारित हो सकता है। और वहीं मैं बात करूं असंक्रामक रोग की, तो वो एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में संचारित नहीं होता। सीधी सी भाषा में बात बोलूं, एक व्यक्ति को कोई बीमारी हुई, अगर वही बीमारी दूसरे व्यक्ति में फैल रही है उसके कांटेक्ट में आने से, ठीक है, किसी एक व्यक्ति को बीमारी है और उसके पास में कोई दूसरा व्यक्ति भी रह रहा है, उस व्यक्ति को भी क्या हो गई, वो बीमारी हो गई, मतलब रोग कैसा है भैया, सिंपल सी बात है, संक्रामक रोग है, फैल रहा है ये रोग तो, ठीक है। अब मैं बात करूं असंक्रामक रोग की। असंक्रामक रोग वो होते हैं जो एक व्यक्ति में होता है तो जो दूसरे व्यक्ति में फैलता नहीं है, ठीक है, वो फैलता नहीं है। एक मिनट दीजिए, मैं पानी पी लूं यार थोड़ा सा, ठीक है। एक व्यक्ति से वो दूसरे व्यक्ति में क्या है, फैलता नहीं है, वो क्या होता है, असंक्रामक रोग। एग्जाम्पल बताओ जल्दी से भाई, एग्जाम्पल बताओ, संक्रामक रोग का एग्जाम्पल बताओ। आज संक्रामक रोग की बात करते हैं। संक्रामक रोग समझ में आ गया होगा आपको, एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैल रहा है वो संक्रामक रोग है, एक व्यक्ति में ही वो रहे दूसरे व्यक्ति में फैले ना, वो असंक्रामक रोग है। संक्रामक रोग के एग्जाम्पल की बात करें तो सामान्य जुकाम, जुकाम जो है किसी एक इंसान को हो गई है, अगर आप उसके कांटेक्ट में रहोगे, उसने कहीं छींका है, आप वहीं खड़े हो, तो उसकी जो छींक की जो ड्रॉपलेट्स है ना, वो भी आप अगर इनहेल कर लेते हो, आप अपने सांस के साथ अंदर ले जाते हो, तो आपको दिक्कत हो सकती है, ठीक है। अगर किसी इंसान के जुकाम आप उसका पेन वगैरह यूज कर रहे हो, ठीक है, तो थोड़ा ध्यान रखना चाहिए। तो ये क्या संक्रामक रोग होता है, जुकाम, जुकाम, ठीक है, कॉमन कॉलेज को कहते हैं। उसके अलावा एड्स जो है, ठीक है, एड्स जो है वो भी क्या है, संक्रामक रोग है जी। एक इंसान के अंदर हुआ, उसके साथ में अगर सेक्सुअल कॉन्टेक्ट हो रहा है, किसी भी प्रकार का कॉन्टेक्ट हो रहा है, सेक्सुअल कॉन्टेक्ट की अपन मेजरली बात करेंगे, तो वहां पर क्या है, वो संक्रमित हो जाता है जी वो रोग, ठीक है, वो वहां पर क्या है, एक दूसरे से दूसरे व्यक्ति में फैल जाता है, बिल्कुल। अब बात करें असंक्रामक रोग की। असंक्रामक रोग कौन सा, कैंसर। कैंसर जो है वो एक एक व्यक्ति के अंदर हो गया तो फैलता नहीं है, वो किसी दूसरे इंसान के अंदर फैलेगा नहीं। तो कैंसर क्या है आपका, कैंसर जो है वो क्या है, असंक्रामक रोग है। और वही मैं बात करूं सामान्य जुकाम और एड्स जो है वो क्या है, वो क्या है, संक्रामक रोग है। मैंने उल्टा बोल दिया शायद। संक्रामक रोग है आपके सामान्य जुकाम और एड्स, और असंक्रामक रोग आपका कैंसर, ठीक बात है। अब जो है आप एक बात और सुन लो भाई, एनसीईआरटी यहां पर लिखती है, संक्रामक में सबसे जो खतरनाक जो बीमारी है, जो डेंजरस जो बीमारी है वो कौन सी है, एड्स है। संक्रामक रोगों की अपन बात करें, इसमें सबसे खतरनाक बीमारी कौन सी बताई गई है, एड्स को बताया गया है। और असंक्रामक रोगों में सबसे खतरनाक बीमारी किसको बताई गई है, कैंसर को बताई गई है। इस चैप्टर के अंदर अपन एड्स को भी डिटेल में पढ़ेंगे और कैंसर को भी डिटेल में पढ़ेंगे, ठीक है।
अब एक बार यहां पर NCERT की रीडिंग मारते हैं। जब शरीर के एक या अधिक अंगों या तंत्रों के प्रकार्यों पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है और विभिन्न चिन्ह और लक्षण प्रकट होते हैं तो हम कहते हैं कि हम स्वस्थ नहीं हैं, ठीक है। ये एक अंग या फिर कुछ अंग तंत्र, ठीक है, बहुत सारे अंग या फिर अंगतंत्र अगर सही से काम नहीं कर रहे हो और उसका प्रभाव अपन को दिखाई दे, कुछ लक्षण अपन को दिखाई दे, ठीक है, तो वो क्या है, अपन कहेंगे अपन की स्वस्थ नहीं है, रोग हो चुका है। अर्थात हमें रोग, हमें रोग हो गया है। रोगों को मोटे तौर पर संक्रामक और असंक्रामक समूहों में क्या कर सकते हैं अपन, बांटा जा सकता है। जो रोग एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में आसानी से संचारित हो सकते हैं उनको क्या कहेंगे, संक्रामक रोग कहेंगे। और संक्रामक रोग बहुत आम हैं और हम सब कभी ना कभी इसके शिकार हुए हैं, ठीक है। कुछ संक्रामक रोग जैसा कि एड्स है वो बहुत घातक है, बता दिया मैंने आपको सबसे डेंजरस कौन सा आपका एड्स है, ठीक है। असंक्रामक रोगों में कैंसर मृत्यु का प्रमुख कारण है। नशीले पदार्थों, ड्रग, अल्कोहल कु का कुप्रयोग भी हमारे स्वास्थ्य का, का पर प्रतिकूल प्रभाव डालता है। अब हम ड्रग्स की बात करेंगे इस चैप्टर के अंदर आगे, और अल्कोहल की भी अपन बात करेंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। मानव में सामान्य रोग, ठीक है, मानव में सामान्य रोग पढ़ने से पहले, ठीक है, मैं आपको ये कुछ रोग बताऊंगा, ठीक है। ये वो रोग है, ठीक है, और इनमें मैं ये बता रहा हूं कि कौन सा रोग जीवाणु से होता है, कौन सा विषाणु से होता है, मतलब कौन सा बैक्टीरिया से, कौन सा वायरस से, कौन सा प्रोटोजोअन से होता है, कौन सा हेलमिंथ से होता है। तो वो सारे रोग जो है मैं एक साथ में ही लिख रहा हूं। क्यों? क्योंकि ये अलग अलग पैराग्राफ के अंदर दे रखे हैं, और जब क्वेश्चन आता है ना तो वो तो ये पूछ लेगा आपको कि इन इनमें से बहुत सारे रोग दे देगा आपको, दस पंद्रह रोग के नाम लिख दिए और कह देगा इनमें से कौन कितनी बीमारियां जो हैं वो बैक्टीरिया से होने वाली, कितनी बीमारियां जो है वो जीवाणु से होने वाली हैं, ठीक है। इसलिए ये पेज जो है वो आपके लिए बहुत काम का है। आपके सामने जो पेज है वो अलग अलग जो इस चैप्टर में एनसी, इस चैप्टर की जो NCERT उसमें जो रोगों के नाम दे रखे हैं उनको एक साथ में लाया गया है, आप भी देखिएगा, समझिएगा, ठीक है। आ जाओ। जीवाणु रोग कौन कौन से हैं, बैक्टीरियल डिजीज कौन कौन सी हैं? टाइफाइड है, न्यूमोनिया है, पैचिस जिसको डायसेंट्री कहते हैं, प्लाग है, डिप्थीरिया है। ये सारे क्या हैं? ये सारे जीवाणु से होने वाले रोग हैं, आपके बैक्टीरिया से होने वाले रोग हैं। नाम याद रखने, टाइफाइड, न्यूमोनिया, पैचिस, प्लेग और डिप्थीरिया, ठीक है। विषाणु जनित रोग की बात करें, विषाणु जनित रोग कौन सा है? वायरल डिजीज, ठीक है, जो वायरस से होने वाली, कौन कौन सी दे रखी है अपने इस NCERT में, इस चैप्टर की NCERT में, सामान्य जुकाम और एड्स, ठीक है। प्रोटोजोअन डिजीज कौन कौन सी है? मलेरिया हो गया आपका, अमीबता, इसको इंग्लिश में अमीबाइसिस कहते हैं। कवक रोग, फंगल डिजीज कौन कौन सी ऐसी डिजीज जो कवक से होती है वो कौन सी है? रिंग वॉर्म, जिसको दाद कहते हैं अपन हिंदी में, ठीक है। कृमि रोग कौन से है? हेलमिंथिक डिजीज कौन कौन सी है? एस्केरिस्ता और फाइलेरिया। एस्केरिस्ता को इंग्लिश में क्या कहते हैं? एस्केरियासिस, और फाइलेरिया को फिलेरियासिस। एस्केरिस्ता कौन सा रिश्ता? एस्केरिस्ता, ठीक है। एक बार वापस रिपीट करेंगे फिर अपन आगे बढ़ेंगे, ठीक है। आ जाओ। जीवाणु रोग, बैक्टीरियल डिजीज, ठीक है, typhoid, pneumonia, patches, dysentery, plague, diphtheria, ठीक है। विषाणु जनित रोग कौन से? वायरल डिजीज आ जाएंगे, सामान्य जुकाम और एड्स, ठीक है।
फिर आपका गया प्रोटोजोअन, मलेरिया, अमीबिता, ठीक है। कवक रोग कौन सा हो गया आपके? दाद हो गया, कृमि रोग आपका एस्केरिस था, फाइलेरिया। ये अलग अलग इस चैप्टर के अंदर दे रखे हैं, उनको अपन ने एक साथ में लिख लिया। अब इनको डिटेल में करेंगे, जितना NCERT में डिटेल में दे रखे हैं जो चीजें वो अपन करने वाले हैं। आ जाओ, सबसे पहले करेंगे टाइफाइड के बारे में बात करेंगे, ठीक है, टाइफाइड के बारे में बात करेंगे। आ जाओ, रोगजनक, टाइफाइड का रोगजनक कौन है? Salmonella typhi. कौन है? Salmonella typhi. एग्जाम में क्वेश्चन आया हुआ है, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है जी, ठीक है, तो आपको पता होना चाहिए। टाइफाइड का रोगजनक कौन है? रोगजनक क्या है? टाइफाइड किसकी वजह से होता है? तो एक बैक्टीरिया है जी। भाई आपको कैसे पता लगा कि बैक्टीरिया है? थोड़ी देर पहले मैंने बताया कि टाइफाइड जो है वो कैसी डिजीज है, बैक्टीरियल डिजीज है, जीवाणु रोग है। टाइफाइड मतलब जीवाणु से होता है। तो जो जीवाणु कौन सा है? Salmonella typhi. Salmonella typhi से क्या होता है आपका? टाइफाइड होता है, भूल मत जाना जी, ठीक है। अब ऐसे भी नहीं बोलोगे टाइफी आ रहा है तो टाइफी तो भूलोगे नहीं, टाइफी टाइफाइड, ठीक है। ये कैसे होता है? संदूषित भोजन और पानी द्वारा छोटी आंत में घुसता है। कौन घुसता है? ये जो साल्मोनेला टाइफी जो है वो जो दूषित भोजन है, जो जल है, ठीक है, उसके अंदर, उसकी जब अपन दूषित जल खाएंगे, ठीक है, पानी दूषित पिएंगे, तो क्या होगा? साल्मोनेला टाइफी जो हमारी छोटी आंत में घुसता है, ठीक है। और इसके लक्षण क्या आते हैं टाइफाइड के? बुखार होगा जी, उच्च ज्वर होगा, ठीक है, बुखार, तेज बुखार होगी, ठीक है, कमजोरी आ जाएगी शरीर में, आमाशय में पीड़ा होगी, पेट दर्द रहेगा, कब्ज हो जाएगी, ठीक है, कॉन्स्टिपेशन रहेगा, ठीक है, कब्ज जानते हो सारे, ठीक है, सिर दर्द होगा और भूख नहीं लगेगी। ये सारे अपन को लक्षण दिखाई देते हैं जब टाइफाइड किसी को होता है तो। और गंभीर मामलों में आंत में छेद हो जाते हैं, ठीक है। ये तो हो गए नॉर्मल लक्षण कि भैया कॉन्स्टिपेशन और कब्ज हो रही है, सिर दर्द हो रहा है, पेट दर्द हो रहा है, थोड़ी बुखार, तो तेज बुखार आ रही है, ये सारी चीजें तो हो गई, लक्षण हो गए इसके। लेकिन कई बार जो है वो लंबा चल जाता है टाइफाइड, जो बहुत लंबे समय तक किसी को हो रहा है, ठीक है, और गंभीर मामला है टाइफाइड का, तो उसमें क्या है, उसकी आंत में छेद होने लग जाते हैं, और जब आंत के अंदर छेद हो जाएंगे फिर क्या होगी, मृत्यु हो जाती है। तो टाइफाइड के अंदर भी मृत्यु होती है, एक आपको याद रखना है। गंभीर मामलों में क्या होता है, आंत में छेद होने लग जाते हैं, और जब छेद हो जाएंगे तो क्या होगी, मृत्यु हो जाएगी, ठीक है। तो गंभीर मामलों में आंत में छेद और मृत्यु होती है, ठीक है। अब भैया किसी के ये आपके लक्षण दिखाई दें, किसी को बुखार हो रही है, भाई पेट में दर्द हो रहा है, कब्ज हो रही, कमजोरी आ रही है, तो वो डॉक्टर के पास में गया। डॉक्टर को उसने बताया कि डॉक्टर साहब मेरे ये लक्षण आ रहे हैं, ठीक है, मेरे को ये ये प्रॉब्लम्स हैं। तो डॉक्टर जब उसने पढ़ाई कर रखी होती है तो उसको पहले ही पता लग जाता है कि इसके भैया टाइफाइड हो चुका है। तो वो कंफर्म करने के लिए, उसको पता तो लग गया, आपने जो लक्षण बताए हैं डॉक्टर को, उसको पता लग गया कि उसको टाइफाइड है, पेशेंट को टाइफाइड है, पता तो लग गया उसको। लेकिन वो कंफर्म करने के लिए कि भैया सच में इसको टाइफाइड है, उस चीज को कंफर्म करने के लिए वो एक टेस्ट लिखता है। कौन सा टेस्ट? विडाल टेस्ट। विडाल परीक्षण करवाता है। विडाल टेस्ट आप जब करवाते हो तो उसमें साफ हो जाता है कि इसके टाइफाइड है या नहीं है। एग्जाम में क्वेश्चन आया हुआ है कि टाइफाइड के लिए, टाइफाइड को जांचने के लिए कौन सा टेस्ट किया जाता है या फिर टाइफाइड के कंफर्मेशन के लिए कौन सा टेस्ट किया जाता है, कौन सा परीक्षण किया जाता है, तो आपको याद रखना है विडाल परीक्षण जो है, विडाल टेस्ट जो है वो किया जाता है। विडाल टेस्ट द्वारा पुष्टि की जाती है किसकी? टाइफाइड की। तो विडाल परीक्षण, विडाल टेस्ट से पुष्टि की जाती है किसकी? टाइफाइड की, ठीक है। अब एक एग्जाम्पल दे रखा है एनसीईआरटी ने, एक यार एक मेरी मेलन नाम की एक लेडी थी, ठीक है, और ये कुक थी, ठीक है, खाना बनाती थी, कुक मतलब खाना, रसोईया, ठीक है, खाना बनाने वाला। इनको टाइफाइड था यार, ठीक है, टाइफाइड था, और ये खाना अपना बनाती थी और लोगों को खिलाती थी। तो इन्होंने क्या किया, उस खाने, इनका टाइफाइड था, इलाज नहीं करवाया, और वो टाइफाइड जो है इन्होंने अपने खाने के साथ में बहुत सारे लोगों को बांट दिया, ठीक है। लोग खाना खाते थे और उनको नहीं पता था कि वो साथ में टाइफाइड भी ले रहे हैं फ्री में, ठीक है। तो टाइफाइड लोगों को मिलता रहा, तो इसका जो ये मेरी मेलन जो लेडी थी इसका नाम क्या रख दिया, टाइफाइड मेरी नाम इनका रख दिया गया, ठीक है। ये वाली बात एनसीईआरटी में लिखी हुई है, मैंने कोई अपने मन से कहानी नहीं बनाई है भाई, ठीक है। आ जाओ टाइफाइड को पढ़ते हैं एनसीईआरटी में से। मानव में सामान्य रोग, ठीक है, अनेकानेक जीव जिसमें जीवाणु, बैक्टीरिया, विषाणु, ठीक है, वायरस, कवक, फंजाई, प्रोटोजोअन, कृमि, हेलमिंथ आदि शामिल हैं, मनुष्य में रोग पैदा करते हैं। ऐसे रोग कारक जीवों को क्या कहते हैं? रोगजनक कहते हैं, पैथोजन कहते हैं इंग्लिश में। इसलिए अधिकांश परजीवी पैरासाइट रोगजनक हैं। अधिकांश जो परजीवी हैं वो क्या है? रोगजनक होते हैं, क्योंकि ये परपोषी होस्ट के भीतर या उसके ऊपर रहकर उसे क्षति या हानि पहुंचाते हैं। जो आपके परजीवी होते हैं, जो पैरासाइट होते हैं, वो ठीक है, मेरे ऊपर, मैं क्या उसका अगर होस्ट हूं, मैं, मैं अगर उसका होस्ट हूं तो मेरे ऊपर ही वो रहेगा, ठीक है, या मेरे ऊपर रहेगा, मेरे अंदर रहेगा और मुझे ही क्या नुकसान पहुंचाएगा। ये मैं आपको पहले ही बता चुका हूं, लेकिन जो नई एनसीईआरटी में, NCERT Reading वाले लेक्चर्स में जो नए जुड़े हैं उनको मैं वापस बता देता हूं। परजीवी किसको कहते हैं? जो किसी दूसरे पर रहे, जो किसी दूसरे पर रहता है उसको क्या कहते हैं? परजीवी कहते हैं, ठीक है। पानी पीने दीजिए, आ जाओ। रोगजनक हमारे शरीर में कई तरह से प्रवेश कर सकते हैं एवं भाई रोगजनक जो आपके पैथोजन जो है हमारे शरीर में कई तरीके से प्रवेश कर सकते हैं, ठीक है, एवं अपनी संख्या में वृद्धि कर हमारे सामान्य अतः आवश्यक क्रियाओं में बाधा पहुंचाते हैं। और अपने शरीर में पैथोजन आ जाएंगे, उसके बाद में खुद को, खुद को विभाजन करेंगे, खुद की संख्या बढ़ा लेंगे, ठीक है, और खुद की संख्या बढ़ाकर हमारे जो कार्य हैं, शरीर के जो फंक्शंस हैं, उनको क्या है वो प्रभावित करते हैं, उनमें बाधा डालते हैं।
फलस्वरूप आकार्तिक आकार्तिक मॉर्फोलॉजिकल और पर्यात्मक क्षति होती है। रोगजनकों के रोगजनकों के लिए आवश्यक है कि वे परपोषी के, के भीतरी आवरण वातावरण के अनुसार अपने को अनुकूलित कर लें। अब रोगजनकों के लिए क्या आवश्यक है कि वो हमारे शरीर में उनको घुसना तो है रोगजनकों को, क्योंकि रोग करना है उनको, तो हमारे शरीर में जाएंगे तो हमारे शरीर के अंदर का माहौल तो कुछ अलग है। जिन रोगजनकों को हमारे शरीर के अंदर इंटर करना है तो हमारे शरीर के अंदर की जो है वातावरण जो है वो अलग रहेगा। तो उन रोगजनकों को भी अपने आप को इस प्रकार से खुद को ढालना पड़ेगा कि वो हमारे शरीर के अंदर जिंदा रह पाएं। अगर वो खुद को नहीं ढाल पाएंगे हमारे शरीर के अकॉर्डिंग, अगर खुद को नहीं ढाल पाएंगे तो वो रोगजनक हमारे अंदर हमारा कुछ नहीं बिगाड़ पाएंगे, क्योंकि वो खुद ही नहीं सर्वाइव कर पाएंगे, खुद ही नहीं जीवित रह पाएंगे, ठीक है। तो यही लाइन NCERT कहना चाह रही है यहाँ पे। रोगजनकों के लिए आवश्यक है कि वो परपोषी, परपोषी कौन, हम, ठीक है, परपोषी के भीतरी वातावरण के अनुसार अपने आप को अनुकूलित कर लें, उसके अकॉर्डिंग उसको अपने आप को ढाल लें। उदाहरण के लिए जो रोगजनक आंत में प्रवेश करते हैं, जो हमारी आंत में प्रवेश करते हैं, ऐसे रोगजनक जो हमारी आंत में प्रवेश करते हैं, ठीक है, उनमें आमाशय, ठीक है, आमाशय स्टमक, अपना जो पेट है, ठीक है, उसके अंदर पीएच में जीवित रहने के रहने और विभिन्न पाचक एंजाइमों को प्रतिरोध करने की क्षमता होनी चाहिए। अब हमारे शरीर, हमारे पेट के अंदर क्या एचसीएल होती है भाई, और वो हाईली एसिडिक होती है, वहां पर पीएच बहुत कम होती है, तो बहुत कम पीएच मतलब बहुत एसिडिक है, तो ऐसी ही पीएच के अंदर रहने के लिए वो अनुकूलित है, अगर होंगे तो वो पेट के अंदर रह पाएंगे, वरना तो मर ही जाएंगे, ठीक है। उसके अलावा अपने आंत्र के अंदर, अपने पेट के अंदर बहुत सारे क्या है एंजाइम्स, पाचक एंजाइम्स हैं, तो उन पाचक एंजाइम्स से आ, में जीवित रहने की भी उनमें क्षमता होनी चाहिए। अगर वो नहीं रह पाएंगे तो वो अपने आप को अपने अंदर सर्वाइव नहीं कर पाएंगे। कौन है? रोगजनक जो है, पैथोजन जो है। रोगजनक जीवों में भिन्न भिन्न वर्गों के कुछ निरूपकों और उनसे होने वाले रोगों के बारे में यहां चर्चा अपन करने वाले हैं। उन रोगों के प्रतिरोधक और नियंत्रक उपायों के बारे में भी संक्षिप्त में बताएंगे, ठीक है। उनके थोड़े बहुत ट्रीटमेंट में अपन देख लेंगे। आज ध्यान से देखते हैं, मतलब नियंत्रक कैसे होंगे, उनकी कुछ टेस्ट वगैरह उनके बारे में बात कर लेंगे। आ जाओ, सबसे पहला अपना साल्मोनेला टाइफी वाला, टाइफाइड, ठीक है, जो अभी पढ़ के आए हैं, ठीक है, उसके बारे में लिखा हुआ है, ठीक। साल्मोनेला टाइफी एक रोगजनक जीवाणु है, थोड़ी देर पहले मैंने आपको बता दिया था, ठीक है, जिससे क्या होता है, टाइफाइड होता है, टाइफाइड जबर होता है, ठीक है। यह रोगजनक आमतौर से संदूषित कंटामिनेटेड जो भोजन है पानी द्वारा छोटी आंत में घुस जाता है, अभी थोड़ी देर पहले बताया था, ठीक, और वहां से रक्त द्वारा शरीर के अन्य अंगों में पहुंच जाता है। पहले आंत में घुसता है और फिर बाद में रक्त के द्वारा शरीर के दूसरे हिस्सों में भी ये पहुंच जाता है। इस रोग के कुछ सामान्य लक्षण हैं, लगातार उच्च ज्वर, ठीक है, तेज बुखार रहती है, कितनी, उनचालीस डिग्री से चालीस डिग्री सेंटीग्रेड, ठीक है, और कमजोरी आना, आमाशय में पीड़ा होना, पेट दर्द, कब्ज, सिर दर्द, भूख न लगना, ये सारी बात मैंने आपको बता दिया, ठीक है। गंभीर मामलों में आंत्र में छेद और मृत्यु भी हो सकती है, ये वाली बात भी बता दी मैंने आपको कि भाई गंभीर मामलों में क्या हो सकता है, आंत्र में छेद और मृत्यु भी हो सकती है। टाइफाइड ज्वर की पुष्टि विडाल परीक्षण द्वारा की जाती है, सही बात है, विडाल टेस्ट करवाते हैं अपन इसके अंदर, है ना।
आयुर्विज्ञान में एक चिर प्रतिष्ठित मामला है मेरी मेलन, ठीक है, उपनाम जिसको टाइफाइड मेरी का नाम दिया गया, जिस, जिसका यहां उल्लेख करना सटीक है। वह पेशे से रसोईया थी, ठीक है, और वह खाना बनाती थी, उसके को द्वारा कुछ वर्षों तक टाइफाइड वाहक के रूप में टाइफाइड फैलाती रही। ये वाली बात मैंने आपको बता दी थी। उसका उपनाम क्या रख दिया, फिर टाइफाइड मेरी नाम रख दिया। उसका नाम तो मेरी मेलन था, लेकिन वो टाइफाइड बहुत सारे लोगों में उसने बांट दिया। खाना बनाती थी, खाना खिला, खाना खिलाती थी, लोगों ने खाना खाया, साथ में टाइफाइड भी ले लिया, इस वजह से उसका नाम फिर बाद में क्या रख दिया, टाइफाइड मेरी नाम उसको बुलाने लग गए, ठीक है। टाइफाइड समझ में आया नहीं आया? आगे बढ़ते हैं, न्यूमोनिया की बात करेंगे। न्यूमोनिया, न्यूमोनिया किससे होता है भाई? सबसे पहले तो अपन हर एक रोग के अंदर सबसे पहले उसका क्या पढ़ेंगे, रोगजनक पढ़ने वाले हैं। सबसे पहली लाइन अपनी क्या किसकी होगी, रोगजनक की ही होने वाली है। तो न्यूमोनिया का रोगजनक कौन है? स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोनी, ठीक है, और हीमोफाइलस, हीमोफिलस इन्फ्लुएंजी, ये दो इसके क्या है, रोगजनक है। वापस बोल रहा हूं, ध्यान से सुनना। न्यूमोनिया, न्यूमोनिया किसकी वजह से होता है, रोगजनक कौन है? स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोनी, ठीक है, स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोनी और हीमोफिलस इन्फ्लुएंजी, ये क्या है, इसके रोगजनक है। दोनों आपको याद होने चाहिए, नाम भूलना मत भाई बिल्कुल भी, ठीक है। चलो, ये क्या करता है, न्यूमोनिया में होता क्या है, ये वायु कोष्ठ जो है उनको संक्रमित करता है, ये वो संक्रमित हो जाते हैं। वायु कोष्ठ कहां होते हैं? फेफड़ों, फेफड़े नाम सुने, फेफड़े, ठीक है यार, फेफड़े नाम सुना है क्या, फुफ्फुस, ठीक है। जो आपके लंग्स हैं उनके अंदर क्या होते हैं, उनके अंदर होते हैं वायु कोष्ठ, जिनको अपन एल्वियोलाई कहते हैं, कुपिका एल्वियोलाई सुना है नाम है, अरे सुना है क्या? तो वायु कोष्ठ जो है उनको यहां पर संक्रमित करता है, किसके अंदर, न्यूमोनिया के अंदर वो संक्रमित हो जाती हैं। फेफड़ों के अंदर जो वायु कोष्ठ हैं वो क्या हो जाते हैं, संक्रमित हो जाते हैं। ये वाली लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट एग्जाम में आई हुई है, ठीक है। तो वायु कोष्ठ जो है वो संक्रमित हो जाते हैं किसके अंदर, न्यूमोनिया के अंदर। और वायु कोष्ठ जब संक्रमित होते हैं तो उनमें क्या भर जाता है, तरल पदार्थ भर जाता है। क्या भर जाता है, तरल पदार्थ भर जाता है। वायु कोष्ठों में तरल भर जाता है और सांस लेने में फिर समस्या होती है। न्यूमोनिया के अंदर सिंपल सी बात, आपको क्या बातें याद रखनी है, बहुत सिंपल बातें याद रखनी है। किसकी वजह से होता है, सबसे पहले तो आपको वो याद रखना है वह किसकी वजह से होता है, साल्मोनेला आपकी, सॉरी स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोनाई और हीमोफिलस इन्फ्लुएंजी, ये दो आपको याद रखना है, दो, दो इसके रोगजनक है। उसके अलावा आपको याद रखना है कि इसमें वायु कोष्ठ जो है वो संक्रमित होते हैं। जब संक्रमित होते हैं तो वायु कोष्ठ में क्या भर जाता है, तरल भर जाता है, और तरल भरने के कारण अपन को सांस लेने में क्या आती है, दिक्कत आती है। लक्षण की बात करते हैं, लक्षण क्या है इसके, ज्वर, बुखार आएगी, ठिठुरन, ठीक है, ठंड लगेगी, और खांसी तो आने वाली है, और सिर दर्द होगा। ये इसके कुछ लक्षण हैं। कौन कौन से, ज्वर, ठिठुरन, खांसी, सिर दर्द, ये लक्षण हो गए। अब गंभीर मामलों में क्या होगा वो देख लेते हैं। ये तो नॉर्मल लक्षण हो गए। गंभीर मामलों में होठ और नाखून जो वो नीले हो जाते हैं, ठीक है। अगर किसी के न्यूमोनिया जो है वो काफी लंबे समय तक चल गया, मामला गंभीर हो गया, तो होगा क्या, होगा ये कि होठ और नाखून जो है वो कैसे हो जाएंगे, नीले पड़ जाएंगे, ठीक है। तो ये वाली बात आपको ध्यान में रखनी है। एक बार न्यूमोनिया को वापस बताऊंगा और फिर अपन एनसीईआरटी पे चलेंगे, ठीक है।
निमोनिया स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोनियाई और आपका जो हीमोफिलस इन्फ्लुएंजी है, इनकी वजह से होता है, ये दोनों रोगजनक है। उसके अलावा मैंने आपको क्या बताया कि वायु कोश जो है इसमें संक्रमित होते हैं, जब संक्रमित होते हैं उनमें क्या बढ़ जाएगा, वायु कोशों में तरल भर जाएगा, तरल भरने के कारण सांस लेने में, सांस लेने में दिक्कत आएगी। लक्षण क्या है, बुखार आएगी जी, ठंड लगेगी, उसके अलावा जो है खांसी आने वाली है और सरदर्द होने वाला है। अगर बात करें अपन गंभीर मामलों की, तो गंभीर मामलों में क्या होगा, होठ और नाखून जो क्या पड़ जाएंगे, नीले। ठीक है, चलो आ जाओ NCERT में आते हैं और समझते हैं। स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोनी और हीमोफिलस इन्फ्लुएंजी जैसे जीवाणु, अब जीवाणु यहां पर लिख रखा है, मैंने आपको पहले ही बता दिया था एक साथ में, इस चैप्टर में जितने भी अपन रोग पढ़ने वाले हैं उनके पहले ही मैंने आपको वो बैक्टीरिया से होने वाले हैं, वो वायरस से होने वाले हैं, वो किससे होने वाले हैं, पहले ही मैंने आपको एक पेज में बता दिया है। ठीक है, जीवाणु मानव में न्यूमोनिया रोग के लिए उत्तरदायी है। इस रोग में फुफ्फुस, जो आपका लंग्स जिनको हिंदी में कहते हैं फुफ्फुस, ठीक है, कि वायु कोष्ठ एल्वियोलाई संक्रमित हो जाते हैं। संक्रमण के फलस्वरूप वायु कोष्ठों में तरल भर जाता है, जिसके कारण सांस लेने में गंभीर समस्याएं पैदा हो सकती हैं। ज्वर, ठिठुरन, खांसी, सिरदर्द आदि न्यूमोनिया के लक्षण हैं। गंभीर मामलों में होठ और हाथ की अंगुलियों के नाखून का रंग धूसर से लेकर नीला तक हो जाता है। ठीक है, चलो। स्वस्थ मनुष्य को संक्रमण किसी संक्रमित व्यक्ति द्वारा छोड़े गए बूंदकों, ड्रॉपलेट्स अथवा एरोसोल सांस द्वारा अंदर लेने से या संक्रमित व्यक्ति के गिलास या बर्तन इस्तेमाल करने से भी हो सकता है। ठीक है, अब किसी को न्यूमोनिया है भाई, ठीक है, तो न्यूमोनिया है और वो अगर छींक रहा है, खांसी, उसको खांसी आ रही है, ठीक है, तो आप अगर पास में खड़े हो तो उससे थोड़ा डिस्टेंस मेंटेन कर लीजिए, क्योंकि अगर जो वो छींक रहा है और सांस जो खांसी हुई खांस रहा है, ठीक है, तो क्या होगा, अगर वो ड्रॉपलेट्स अगर आप अंदर सांस के साथ में ले लोगे तो आपके भी वो दिक्कतें हो सकती हैं, न्यूमोनिया आपको हो सकता है, क्योंकि ये क्या है, संक्रामक रोग है। ठीक है, चलो, उसके यूज किया हुआ ग्लास, बर्तन, ये सारे भी आपको यूज नहीं करने चाहिए, ठीक है, जिसको रोग है उसके, ठीक है। मानव में होने वाले कुछ अन्य जीवाणुवीय रोग हैं जैसे अतिसार, पेचिस, डाइसेंट्री, प्लेग, ठीक है, और डिप्थीरिया। ये मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया था कि जीवाणु से होने वाले रोग कौन से, टाइफाइड बताया था, निमोनिया बताया था, प्लेग बताया था, डिप्थीरिया बताया था, डाइसेंट्री बताया था। ये वाली बात यहाँ लिख रखी है, अतिसार, पेचिस, प्लेग और डिप्थीरिया, ये वाली वाले डिटेल में नहीं है, इन लोगों को डिटेल में नहीं दे रखा, बस यहाँ पर इतनी बात बता रखी है कि अतिसार, पेचिस, डाइसेंट्री है, ठीक है, प्लेग है और डिप्थीरिया, ये वाली बात डिटेल में नहीं है, इन लोगों को डिटेल में नहीं दे रखा। आ जाओ, ये कर लिया अपन ने, आगे बढ़ते हैं, अगला रोग देखते हैं, सामान्य जुकाम। सामान्य जुकाम जिसको कॉमन कोल्ड कहते हैं, ठीक है, और लड़कियां खासकर लड़के तो जुकाम ही बोल देते हैं, लेकिन लड़कियां कोल्ड हो गया मेरे तो, ठीक है, लड़कियों का थोड़ा सा अलग है, वो कोल्ड बोलती हैं, जुकाम नहीं बोलती भाई, ठीक है। और ये होता किसकी वजह से है? होता है राइनो वायरस की वजह से। किसकी वजह से? राइनो वायरस की वजह से होता है। राइनो वायरस कोई एक वायरस है क्या? नहीं, कोई एक वायरस का नाम नहीं है राइनो वायरस, एक बहुत सारे वायरस का ग्रुप है राइनो वायरस, ठीक है। और ये जो राइनो वायरस जो ग्रुप है, इसके जो मेंबर्स हैं वो क्या करते हैं? जुकाम करने का काम करते हैं, ठीक है।
ये राइनो वायरस की वजह से होता है और राइनो वायरस से कोई एक वायरस का नाम नहीं है जी, एक पूरा ग्रुप, एक समूह है, ठीक है। ये एक विषाणुओं का समूह है, वायरस का समूह है, ठीक है। इसमें बहुत सारे वायरस होते हैं और इस समूह है जो राइनो वायरस जो ग्रुप है, इसके जो मेंबर्स हैं वो क्या करते हैं, जुकाम करने का काम करते हैं। इसमें नाक और श्वसन पथ को संक्रमित करता है। ये जो नाक और श्वसन पथ जो है, अपना जो रेस्पिरेटरी जो पाथ है, उसको क्या करता है ये आ, संक्रमित करता है। अब यहां पर आपको फंसाएगा वो, यहां पर आपको फंसाएगा, क्या फंसाएगा? आज तो आपको याद रहेगा, लेकिन जब एग्जाम में जाओगे तब तक आप भूल जाओगे। मैं आपको वापस याद दिला रहा हूं, क्वेश्चन में या फिर स्टेटमेंट में वो आपको ऐसा दे देगा कि जो सामान्य जुकाम है उसके अंदर नाक, श्वसन पथ और वायु कोष्ठ क्या होते हैं, संक्रमित होते हैं, ठीक है। और आप क्या देखोगे जल्दी जल्दी में, नाक, श्वसन पथ, वायु कोष्ठ, ठीक है, सही बात है, टिक मार दोगे, गलत हो जाएगा, वहीं गलत हो जाएगा। वायु कोष्ठ जो है वो न्यूमोनिया के अंदर क्या होते हैं, संक्रमित होते हैं। सामान्य जुकाम की जब बात करते हैं तो नाक और श्वसन पथ जो है यही संक्रमित होते हैं। समझ में आई क्या बात है, ठीक है। नाक और श्वसन पथ क्या होते हैं, संक्रमित होते हैं। एनसीईआरटी वाली वाली बात लिखती भी है कि फेफड़ों को नहीं करता, ठीक है, सामान्य जुकाम के अंदर फेफड़ों को संक्रमित नहीं करता। ये तीन से सात दिन तक रहता है, जुकाम जो है तीन से सात दिन रहता है, चाहे आप दवाई दवाई लोगे तो भी ठीक हो जाएगा, नहीं लोगे तो भी ठीक हो जाएगा, ठीक है। चलो, बहुत से विषाणु भी मानव में रोग का कारक है, ठीक है। विषाणुओं का ऐसा ही एक समूह है, ठीक है, नासा विषाणु राइनो वायरस का है, जो मानव में सबसे ज्यादा संक्रामक रोग सामान्य जुकाम फैलाता है। यह नाक और श्वसन पथ को संक्रमित करता है, लेकिन फेफड़ों को नहीं करता, नहीं करता, नहीं करता, ठीक है। सामान्य जुकाम प्रतिश्याय के अभिलक्षण है नशीय संकुलता, ठीक है, नेजल कंजेशन, नाक बंद होना, ठीक है, और आश्राव, ठीक है, कंठदाह, ठीक है, आपका कंठ जो है उसमें क्या हो जाएगा, लक्षण बता रहा हूँ, जुकाम के लक्षण तो सबको पता ही है यार, इसलिए मैंने वहां नहीं लिखे ना। कंठ जो है आपका जो गला है वो खराब रहेगा, खराश रहेगी उसमें, ठीक है। सवृक्षता, ठीक है, अब सब आपको रूखा रूखा लगेगा ना गला, ठीक है। फटी आवाज, आवाज फटी आएगी, खांसी आएगी, सिर दर्द होगा, थकावट आपको महसूस होगी और प्राय तीन से सात दिन तक ये रहता है। संक्रमित व्यक्ति की खांसी या छींकों से निकले बूंदक जो है, जब स्वस्थ व्यक्ति द्वारा सांस लेने से अंदर ले लेगा तो अथवा पेन, किताबों, प्यालों, दरवाजे, ठीक है, और कंप्यूटरों, मुठों, दरवाजे की मुठों, जो आपका जो दरवाजे पकड़ने वाला ना हैंडल, ठीक है, कि के कीबोर्ड या माउस जैसी संदूषित हुई वस्तुओं के संपर्क में आता है तो उसे संक्रमण भी हो सकता है। किसी व्यक्ति जो संक्रमित व्यक्ति है जिसका जुकाम है, अगर उसके छींक रहा हो, कहीं खांसी ले रहा है, ठीक है, और ऐसा मतलब हाथ पर उसने खांसी मारी है, उसके बाद में वो क्या उसने दरवाजे पकड़ लिया, उसी दरवाजे को आप पकड़ रहे हो तो वो क्या है वायरस आपके अंदर भी जा सकता है, ठीक है। आ जाओ अगला रोग, बात करेंगे अमीबता की। किसकी बात करेंगे? अमीबता। इंग्लिश में कहते हैं इसको अमीबाइसिस कहते हैं, ठीक है, इसको इंग्लिश में कहते हैं अमीबाइसिस, और इसको अमीबी अतिसार, ठीक है, अमीबिक डायसेंट्री भी इसको कहा जाता है, ठीक बात है। किसकी वजह से होता है? सबसे पहले सब हर हर रोग के अंदर उसका रोगजनक करने वाले हैं। रोगजनक क्या है इसका? एंटमीबा हिस्टोलिटिका। रोगजनक आपको याद होने चाहिए, एंटमीबा हिस्टोलिटिका, ठीक है। और ये जो एंटमीबा हिस्टोलिटिका ये क्या है? प्रोटोजोअन है जी। पहले मैं आपको बता चुका हूं, एक पेज के अंदर सब कुछ बता दिया मैंने आपको। एंटमीबा हिस्टोलिटिका एक प्रोटोजोअन है, ठीक है। ये वर्त आंतर में पाया जाता है। कौन सी? आपकी जो लार्ज इंटेस्टाइन है, जो आपकी बड़ी आंत है, उसके अंदर ये पाया जाता है। कौन है? एंटमीबा हिस्टोलिटिका। लक्षण क्या होंगे? लक्षण आएंगे कब्ज, ठीक है, कब्ज हो जाएगी, ठीक है, आपकी जो अमीबता है, आपकी जो अमीबाइसिस है, इस रोग के अंदर क्या होता है? कब्ज हो जाएगी, उद, उदरीय पीड़ा, पेट में दर्द होगा, ऐंठन हो जाएगी शरीर के अंदर, ठीक है, अत्यधिक श्लेष मल होगा, ठीक है, मल के अंदर जो आप मल जो होगा उसके अंदर बहुत सारा म्यूकस आएगा, रक्त के थक्के वाला मल आएगा, मल जो होगा उसके अंदर बहुत सारे रक्त के थक्के भी आएंगे, ठीक है। तो इस प्रकार की अगर दिक्कतें हो रही हैं तो वो क्या है? अमीबता कहेंगे उस रोग को, अमीबाइसिस कहेंगे, अमीबिक डायसेंट्री इसको कहते हैं, ठीक है। लक्षण मैंने आपको बता दिए, कब्ज, वापस ध्यान में से सुन लेना, इनके लक्षण भी देखिए, आपको पूछ सकता है कि ये ये वाले लक्षण जो है कौन से रोग के हैं, तो लक्षण भी आपको याद होने चाहिए, है ना। तो कब्ज है, उदरीय पीड़ा है, ऐंठन है, अत्यधिक श्लेष्म मल है, रक्त के थक्के वाला मल है। इसमें शारीरिक वाहक कौन हो जाएगा? ऐसा वाहक, शारीरिक वाहक किसको कहते हैं? जो इस रोग को फैलाता है। वो फैलाने वाला कौन है? घरेलू मक्खियां। घरेलू मक्खियां जो है वो क्या करती हैं? दूषित पदार्थों पर तो बैठती ही हैं, उसके बाद में वो कहाँ आएंगी? खाने पर आकर बैठ जाएंगी। वही खाना अगर अपन खा लेंगे तो वो क्या है, आ जाएंगे। और वही खाने पर मक्खियां तो बैठ जाएंगी तो खाना फेंक थोड़ी ना देंगे यार, एक मक्खी बैठ गई तो खाना फेंक थोड़ी ना देंगे, तो वो क्या है, ऐसे क्या है, दूषित हो जाता है, भोजन दूषित हो जाता है, ठीक है। चलो आ जाओ, ये बीच में से मैं छोड़ रहा हूं, एक बार थोड़ा सा आगे करेंगे इसको, है ना, यहां जाते हैं डायरेक्ट अपन यहां आएंगे, ठीक है। मानव की वृत आंत्र में पाए जाने वाले, ठीक है, इससे पहले क्या है, मलेरिया वाला है, मलेरिया अपन आगे करने वाले, पहले दो तीन रोग कर लें फिर मलेरिया में करेंगे ना। मानव की वृत आंत्र में पाए जाने वाले एंटामीबा हिस्टोलिटिका नामक प्रोटोजोन परजीवी, ठीक है, से अमीबता, अमीबाइसिस या फिर अमीबी अतिसार होता है। कोष्ठबद्धता जिसमें कब्ज कहेंगे जिसको अपन है ना, उदर पीड़ा, ऐठन, ठीक है, अत्यधिक श्लेष्म मल और रक्त के थक्के वाला मल इस रोग के लक्षण है। घरेलू मक्खियां इस रोग की क्या है, शारीरिक वाहक होती हैं, बता दिया मैंने आपको। और परजीवी को संक्रमित व्यक्ति के मल से खाद्य और खाद्य पदार्थों तक लेकर जाने में वो संदूषित कर देती है। मैंने आपको बता दिया कि जो संक्रमित व्यक्ति है उसका उसके मल पर बैठ गई, उसके बाद में क्या खा जाएंगी वो किसी दूसरे भोजन पे, भोजन वाली चीज पे, खाद्य पदार्थ पर जाकर बैठ जाएंगी, उसको अपन खा लेंगे तो वो फैल, ऐसे ये जो बीमारी है वो फैलती है, ठीक है। मल पदार्थ द्वारा संदूषित पेयजल और खाद्य पदार्थ संक्रमण के प्रमुख स्रोत हैं, ठीक है। जो मल पदार्थ द्वारा संदूषित जो पेयजल है, ठीक है, ऐसा जो नदी के अंदर कोई भाई मल वाला पदार्थ, मल पदार्थ है, ठीक है, उसको भाई बाद में पी लिया गया, ठीक है, कुछ इस प्रकार से, ठीक है, अगर वो संदूषित जल है, ठीक है, जल बढ़िया नहीं है, काले मतलब दूषित जल है, ठीक है, अगर उसको पी लिया जाए तो उससे ये रोग होते हैं, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं।
अगले रोग की बात करते हैं, एस्केरिस्ता। कौन सा रिश्ता? एस्केरिस्ता। एस्केरिस्ता, एस्केरियासिस इंग्लिश में कहेंगे इसको। किसकी वजह से होता है? इसका रोगजनक कौन है? एस्केरिस। कौन है इसका रोगजनक? एस्केरिस, ठीक है। आंत्र परजीवी, इंटेस्टाइनल पैरासाइट है, ये आंत्र परजीवी है, आंत में रहता है जी, ठीक है, इंटेस्टाइनल पैरासाइट है। लक्षण क्या आएंगे इस रोग के अंदर? आंतरिक, आंतरिक रक्तस्राव होगा, अंदर ही अंदर जो है ब्लीडिंग होती रहेगी, खून बहता रहेगा, ठीक बात है। वापस सुनो ध्यान से, ठीक है। ये जो आपका एस के रिश्ता है, ठीक है, इसका आपका रोग रोगजनक कौन है? आपका एस्केरिस है, ठीक है। उसके अलावा ये एस्केरिस जो है वो आंत्र परजीवी होता है, इंटेस्टाइन के अंदर रहता है, ठीक है। लक्षण की बात करें तो इसमें क्या होती है? आंतरिक रक्तस्राव होता है, इसके अंदर अंदर ही अंदर ब्लीडिंग होती रहेगी, ठीक है, और पेशीय पीड़ा होगी, मसल्स के अंदर दर्द रहेगा, ठीक है, पेशीय पीड़ा होगी मतलब मसल्स के अंदर दर्द, दर्द रहेगा, पेशी किसको कहेंगे? मसल्स को, और पीड़ा मतलब दर्द, ठीक है, मस्कुलर पेन रहेगा इसमें, जबर बुखार आएगी, ठीक है, अरक्तता वाली कंडीशन आ जाएगी। अरक्तता मतलब एनीमिया, मतलब इसके अंदर खून की कमी आएगी। भैया खून की कमी क्यों आएगी? अरे मैंने आपको बताया ना कि अंदर ही अंदर रक्त बह रहा है, ब्लीडिंग हो रही है अंदर ही अंदर, ठीक है, तो इसकी वजह से क्या होगी? रक्त की कमी आएगी और आंत्र का अवरोध, जो आपकी आंत है उसमें क्या हो जाएगा? ब्लॉकेज होने लग जाता है। तो ये क्या है आपकी एस्केरिस्ता जो है इसकी लक्षण है। अब आ जाओ करते हैं इसको। सामान्य गोल कर्मी, ठीक है, राउंड वोम, एस्केरिस जो है वो राउंड वोम होता है ना, गोल कर्मी, ये अपन कहां पढ़ेंगे? अपना जो इलेवंथ क्लास का एनिमल किंगडम है वहां पर पढ़ेंगे, ठीक है। एस्केरिस और फेलेरिया कर्मी, वुचेरिया कुछ ऐसे कर्मी हैं जो मनुष्य के लिए रोगजनक है। आंत्र परजीवी एस्केरिस से एस्केरिस्ता एस्केरियासिस नामक रोग होता है, ठीक है। आंतरिक रक्तस्राव होता है, इसके अंदर पेशीय पीड़ा होती है, ज्वर होता है, अरक्तता होती है, आंत्र का अवरोध, इसमें कुछ लक्षण है इसके, ठीक है। इस परजीवी, इस परजीवी के अंडे संक्रमित व्यक्ति के मल के साथ बाहर निकल आते हैं और मिट्टी, जल, पौधों आदि को संदूषित कर देते हैं। ये जो परजीवी है इसके अंडे अंदर, ये अंडे तो देगा इंटेस्टाइन के अंदर, और जब व्यक्ति जो है मल, आ, आ, मल निकालेगा, ठीक है, एक्सक्रीशन करेगा, तो उस टाइम पर जो है मल के साथ में जो अंदर रोगजनक जो आपका एस्केरिस है उसके अंडे भी बाहर आएंगे उस मल के साथ में, और वो जो अंडे हैं बाहर मिट्टी है, जल है, पौधे हैं, उनको क्या करेगा? दूषित करेगा, खराब करेगा, ठीक है। स्वस्थ व्यक्ति में यह संक्रमण संदूषित पानी, शाक सब्जियों, फलों आदि के सेवन से हो जाता है। अब ये रोग होता कैसे है? कोई कोई साग सब्जियां आप खा रहे हो और वो ऐसे संदूषित हैं, ठीक है, और उसके अलावा दूषित पानी है उसकी, उसके सेवन से, फलों के सेवन से, ठीक है, दूषित जो फल है उनके सेवन से ये सारे रोग हो सकते हैं, ठीक है। चलो आ जाओ, एस के रिश्ता हो गया। फिर बात करेंगे हस्तिपाद। हस्तिपाद हाथी पांव, ठीक है, शल्लीपद भी कहते हैं इसको, एलिफेंटाइसिस, फिलेरिया, फिलेरियासिस, ठीक है, ये सारे इसके नाम है, ठीक है, आ जाओ। ये होता है जो वुचेरिया की वजह से, इसका रोगजनक कौन है? वुचेरिया, ठीक है, जो आपका हाथी पांव है, ठीक है, हाथी पांव अपने अभी NCERT में दिखाऊंगा अभी आपको, पैर जो है वो हाथी जैसा एकदम से मोटा हो जाता है इसमें, ठीक है।
किसकी वजह से होता है? इसका रोगजनक कौन है? वुचेरिया। वुचेरिया वुचेरिया कौन सा? एक तो वुचेरिया बैंक्रोफ्टाई है और एक वुचेरिया मलाई है। इन दोनों की वजह से क्या होता है आपका? फिलेरियासिस होता है, आपका हाथीपांव होता है, एलिफेंटाइसिस होता है। इसमें होता क्या है? पाद की लसिका वाहिकाएं, जो पैर मतलब पाद मतलब पैर की जो लसिका वाहिकाएं हैं, जो लिम्फेटिक वेसल्स हैं, वो इसमें क्या हो जाती हैं, उनमें इन्फ्लामेशन हो जाता है, दीर्घकालिक शोथ। शोथ किसको कहते हैं? इन्फ्लामेशन को, शोथ हो जाता है, ठीक है। ये रोग जो है इसमें पैर जो है वो एकदम मोटा हो जाता है, हाथी जैसा हो जाता है। क्यों हो जाता है? इस वजह से होता है कि पैर की जो लसिका वाहिकाएं हैं, जो लिम्फेटिक वेसल्स हैं, उनके अंदर इन्फ्लामेशन हो जाता है, दीर्घकालिक शोथ हो जाता है, उसकी वजह से क्या होता है, ये रोग होता है। जननिक अंग भी इसमें प्रभावित हो जाते हैं, जो जननिक अंग है वो भी इसमें क्या है, प्रभावित होते हैं। अभी हम आपको फोटो दिखाऊंगा तो आप क्लियर एकदम समझ पाओगे। ये वाली फोटो देखो, ये जी, ये हाथी पांव है, ये क्या है, ये हाथी पांव है। अब इसके अंदर देखो, इसके अंदर जो पैर की जो लिम्फेटिक वेसल्स है ना, है ना, उनके अंदर ये इन्फ्लामेशन हुआ है और उसकी वजह से, उसकी वजह से पैर देखो और जननिक अंग देखो, ठीक है, वो भी क्या हुए हैं, इसके प्रभावित हुए हैं। ठीक बात है। आज वुचेरिया बैंक्रोफ्टाई और वुचेरिया मैलाई दो हैं ऐसे ऐसे फिलेरिया, फिलेरियाई कर्मी हैं जिनके कारण अंगों में पर्याय अर्ध पाद की लसिका वाहिकाएं लिम्फेटिक वेसल्स में धीरे धीरे बढ़ने वाला दीर्घकालिक शोथ हो जाता है। ये कर्मी अन्न इन अंगों में कई वर्षों तक रहते हैं, ठीक है। यह रोग हस्तीपाद, हाथीपांव, शल्लीपद, एलिफेंटाइसिस और फिलेरिया फिलेरियासिस कहलाता है, ठीक है। इन नामों से इनको जा, इसको जाना जाता है। जननिक अंग भी अक्सर इस रोग में प्रभावित हो जाते हैं। इस फोटो में भी अपन देख, देख, देख चुके हैं ये बात है कि जननिक अंग जो है वो भी प्रभावित हो रहे हैं और इसकी वजह से बड़ी भारी विरूपताएं आ जाती हैं, ठीक है। रोगवाहक मादा मच्छर जब किसी स्वस्थ व्यक्ति को काटती है तो रोगजनक उस व्यक्ति के शरीर में संचारित हो जाते हैं, ठीक है। जो रोगजनक जो है, ठीक है, एक मिनट वापस आ जाओ। रोगवाहक कौन है इसका, ये वाली बात मैं हाईलाइट भी कर देता हूं, क्वेश्चन आया हुआ है यहां से। रोगवाहक कौन है? मादा मच्छर, ठीक है। जब किसी स्वस्थ व्यक्ति को काटती है, ठीक है, तो रोगजनक उस व्यक्ति के शरीर में संचारित हो जाते हैं, ठीक है। इसका जो वाहक है, रोगवाहक है कौन है, इस रोग को फैलाने वाला कौन है? मादा मच्छर है, ठीक है। और वो मादा मच्छर जो है जब किसी स्वस्थ व्यक्ति को काटती है तो जब वो काटती है, उसका खून पीती है, उस टाइम पर उसके ब्लड के अंदर जो स्वस्थ व्यक्ति है उसके अंदर किसको भेज देती है, ये रोगजनक जो है, इस, इस रोग के जो रोगजनक हैं उनको उस स्वस्थ व्यक्ति के अंदर वो एंटर कर जाते हैं, उसके बाद में ये रोग हो जाता है, ठीक है। आ जाओ, ये वाला अपन ने NCERT से कर ही लिया। चलो अगला रोग देखते हैं, दाद, ठीक है। दाद किसकी वजह से होता है? दाद होता है जी माइक्रोस्पोरम, ट्राइकोफाइटन, एपिडर्मोफाइटन। ये तीनों क्या है? ये तीनों है वंश हैं। किसके वंश हैं? कवक के वंश हैं जी, ठीक है। माइक्रोस्पोरम, ठीक है, ट्राइकोफाइटन और एपिडर्मोफाइटन, तीनों ही क्या है? वंश हैं। किसके? कवक के वंश हैं, ठीक है। आपको ध्यान में रखना है, तीनों ही कवक के वंश हैं। और कवक की वजह से क्या होता है? आपका दाद होता है, रिंग वॉर्म जिसको कहते हैं इंग्लिश में, ठीक है।
इसमें होता क्या है, सबको पता है आपको, दाद होता तो क्या है, कैसा होता है, ठीक है, सबके हुआ होता है दाद कभी ना कभी, ठीक है। सूखी, ठीक है, सूखा सूखा हो जाता है वहां से स्किन, ठीक है। शल्की विक्षितियां, स्केली लेशंस हो जाते हैं, ठीक है। त्वचा कहां होते हैं ये, त्वचा में, त्वचा के ऊपर होते हैं, नाखूनों पर, ठीक है। शिरोवल्क जो आपका स्कैल्प है सर के अंदर, ठीक है। ग्रोइंस में, ग्रोइन क्या किसको कहते हैं, जो आपके पैर और जो आपके जो आपका जेनिटल ऑर्गन है इसके बीच में जो जगह है वहां पर, उसको क्या कहते हैं अपन, ग्रोइन कहते हैं। त्वचा के वलनों, जहां जहां पर आपको त्वचा के फोल्ड दिखाई देंगे वहां उंगलियों के बीच में, पैरों की उंगलियों के बीच में, ठीक है, यहां यहां पर आर्मपिट्स में, ठीक है, यहां पर जो है ये जो है दाद वगैरह यहां पर होते हैं ज्यादा, ठीक है। और दाद का मेन रीजन बता देता हूं कहां होता है ये, जहां पर नमी मिल जाए, ठीक है, जहां मतलब ऐसा ऐसा नमी कहां मिलेगी, जहां पर पसीना आता है अपने शरीर में, हमारे शरीर पर पसीना कहां आता है, यहां पर आता है, ग्रोइंस में आता है, ठीक है। ग्रोइन कहां पर, पैर और आपका जो जेनिटल ऑर्गन है उसके बीच में जो जगह है, ठीक है, वहां पर पसीना खूब आता है, ठीक है। पैरों की उंगलियों में पसीना आता है, हाथों की उंगलियों में पसीना आता है, सर में पसीना आता है। तो जहां पर नमी और गर्मी, नमी और गर्मी जहां पर मिलेगी वो कहां मिलती है, जहां पर पसीना आता है, तो वहां पर क्या है, ये दाद वगैरह होता है। तो उस तेज खुजली होगी इसमें, ठीक है, तेज खुजली होती है बिल्कुल, दाद में तो तेज खुजली होगी। उष्मा और नमी इन कवकों को पनपने में मदद करती है। उष्मा और नमी जो है इन कवकों को पनपने में मदद करती है। तो दाद कहां होगा, जहां पर पसीना वगैरह आएगा, पसीना आएगा तो नमी और उष्मा होगी ही होगी, ठीक है। आ जाओ। माइक्रोस्पोरम, ट्राइकोफाइटन और एपिडर्मोफाइटन आदि वंश जेनरा के अनेक कवक, ठीक है, अनेक कवक दाद रिंग वॉर्म के उत्तरदायी होते हैं, ठीक है। यह संक्रामक रोग मनुष्य में बहुत ही सामान्य है, ठीक है, संक्रामक है, बिल्कुल फैल जाता है। किसी एक इंसान की अगर आप उसका टावल यूज कर लोगे, किसी एक इंसान के दाद हो रखे हैं, अगर वो टावल उसका आपने यूज कर लिया तो वो आपको फैल सकता है, ठीक है। ये संक्रामक रोग मनुष्य में बहुत ही सामान्य है। शरीर के विभिन्न भागों में तब जैसे त्वचा हो गया, नाखून हो गए, शिरोवल्क, स्कैल्प सर वाला, ठीक है, पर सूखी सल्की विक्षतियां, स्केली लेसन्स, ठीक है, इस रोग के प्रमुख कारण है, प्रमुख लक्षण है। इन विक्षतियों में तेज खुजली होती है, ठीक है। उष्मा और नमी इन कवकों को त्वचा के वलनों, फोल्ड जैसे कि ग्रोइन तथा पाद उंगलियों के बीच पनपने में मदद करते हैं। दाद आमतौर पर मिट्टी से या संक्रमित व्यक्तियों के तौलिए, कपड़े या फिर कंघे तक का प्रयोग करने से हो जाता है। मिट्टी में मिट्टी में आप ज्यादा रहोगे तो भी हो सकता है दांत वगैरह। उसके अलावा जो है किसी संक्रमित व्यक्ति की आप कपड़े पहन रहे हो, कंघा यूज कर रहे हो, या फिर उसके अलावा टावल यूज कर रहे हो, उसका तौलिया जो है वो यूज कर रहे हो, तो भी ये हो सकता है, ठीक है। चलो यहां तक समझ में आई बातें, आई या नहीं आई भाई बताओ, ठीक है। अब ये थोड़ी सी नॉर्मल बातें हैं, इसको अपन यहाँ पर NCERT से रीड करेंगे, फिर अपन मलेरिया पढ़ेंगे, ठीक है बात है। चलो यहां से पढ़ लेते हैं। अनेक संक्रामक रोगों के निरोध और नियंत्रण के लिए व्यक्तिगत तथा जन स्वच्छता बनाए रखने रखना बहुत महत्वपूर्ण है। जो अनेक जो आपकी संक्रामक रोग हैं, ठीक है, उनको उनके निरोध के लिए, उनको रोकथाम के लिए, उनको नियंत्रित करने के लिए अपन क्या कर सकते हैं, बहुत सारी कुछ चीजें कर सकते हैं। देखते देखते हैं व्यक्तिगत स्वच्छता, ठीक है, खुद को इंसान को साफ स्वच्छ रहना चाहिए, शरीर को साफ करके रखना चाहिए, ठीक है, शरीर को साफ रखना चाहिए, ठीक है, पीने के लिए साफ पानी होना चाहिए, खाना, साग सब्जियां, फल आदि का सेवन शामिल होना चाहिए, ठीक है, जन स्वास्थ्य में अपशिष्ट पदार्थों और मलमूत्र उत्सर्ग एक्सक्रीटा का समुचित निपटान होना चाहिए, ठीक है, जो एक्सक्रीटा है, जो मलमूत्र है, ठीक है, उसका क्या करना चाहिए, सही से निपटान होना चाहिए, ऐसा नहीं खुले में पड़ा है, ठीक है, वो सही नहीं चीज है भाई, ठीक है। और जलाशयों, कुंडों, पुल और मलकुंडों, शेष पुल और तालाबों की समय समय पर सफाई होनी चाहिए इनकी, ठीक है, जहां पर पानी एकत्रित कर रहे हो उसकी सफाई, टंकी वगैरह की सफाई होनी चाहिए, ठीक है। और विसंक्रमण तथा जन खान पान प्रबंध में स्वच्छता के मानक का पालन करना चाहिए। जो स्वच्छता के मानक जो है उनको पा, उनकी पा, उनकी पालना होनी चाहिए। जैसे कोई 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 कंपनी कोई प्रोडक्ट बना रही है तो उसको जो प्रोडक्ट बन रहा है उसमें स्वच्छता का पालन होना चाहिए, ठीक है। ये उपाय विशेष रूप से वहां अनिवार्य है जहां संक्रामक रोग खाद्य पदार्थ और पानी के द्वारा संचारित होते हैं, ठीक है। जैसे कि टाइफाइड है, अमीबता है, एस्केरिस्ता है, न्यूमोनिया है और सामान्य जुकाम जैसे वायुवाहित, ये तो टाइफाइड हो गया, अमीबता हो गया, एस्केरिस्ता, ये कैसे फैलते हैं? ये फैलते हैं खाद्य पदार्थ और पानी से फैलते हैं, ठीक है। उसके अलावा आपके जो सामान्य जुकाम हो गया, निमोनिया हो गया, ये बोलते हैं वायु से, ठीक है, वायु वाहित है, ये एयरबोर्न रोग है। रोगों के मामले में ऊपर बताए गए उपायों के अलावा आपको क्या करना पड़ेगा, ये ऊपर वाले उपाय तो करने हैं, आपको खुद को साफ रखना है, ये सारी बातें तो आपको करनी ही है। उसके अलावा संक्रमित व्यक्तियों को के या उनके सामान के निकट संपर्क में आने से आपको बचना चाहिए, ठीक है। अगर आपको जुकाम से, न्यूमोनिया से बचना है तो क्या करना पड़ेगा, आपको खुद की साफ सफाई वगैरह, आसपास में साफ सफाई, सही खाना, ये सब तो आपको करना ही है। उसके अलावा साथ साथ में आपको क्या करना है, उसके साथ साथ में आपको जो संक्रमित व्यक्ति है उससे आपको दूरी बनाकर रखनी है, ठीक है, और अपना ध्यान में रखना है, ठीक है। संक्रमित व्यक्तियों या उनके सामान के निकट संपर्क में आने से आपको बचना है। कीट रोग वाहकों के द्वारा संचारित होने वाले मलेरिया, फाइलेरिया जैसे रोगों के लिए सबसे महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण उपाय रोग वाहकों, उनके प्रजनन ब्रीडिंग की जगहों का नियंत्रण या उन्हें खत्म कर देना कर देना है, ठीक है। जैसे मलेरिया है, फिलेरिया से सही है, किससे फैलते हैं? मच्छरों से। तो आप ऐसी जगह आसपास, अपने घरों के आसपास है जहां पर मच्छर फैल रहे हैं, पानी इकट्ठा हो रहा हो, वहां पर मच्छर फैल जाते हैं, तो ऐसी जगह को अपन को साफ कर देनी चाहिए जहां पर मच्छर ना हो, ठीक है। मच्छर नहीं होंगे तो ये रोग, इनकी रोगों, ये रोग जो है कम से कम होंगे, ठीक है। यह लक्ष्य आवासीय क्षेत्रों में और उसके आसपास पानी को जमा नहीं होने देना चाहिए अपन को ना। और जो घरेलू शीतल यंत्र, घरेलू शीतल यंत्र किसको कहते हैं? कूलर को कहते हैं भाई, शीतल यंत्र है, ठीक है। कि नियमित सफाई होनी चाहिए, ठीक है। कूलर में पानी भर देते हैं, फिर उसकी सफाई नहीं करेंगे तो वहां पर मच्छर फैल जाते हैं, तो उसकी सफाई होनी चाहिए टाइम टू टाइम, ठीक है। मच्छरदानी का प्रयोग, ठीक है, मच्छर के डिंबकों, लार्वा जो है उसको खाने वाली गुम्बोजिया मछली जो है, जैसी मछली डालने डा, डालने पर चाहिए, कोई तालाब है, ठीक है, उसमें मच्छर बहुत ज्यादा आ रहे हैं तो अपन क्या करेंगे, गुम्बूजिया मछली आती है, ठीक है, गैम्बूजिया मछली आती है, उस गैम्बूजिया मछली क्या करेंगे अपन उस तालाब के अंदर डाल देंगे तो वो मछली क्या करेगी, उस मच्छरों के लार्वा को खा जाएगी, पूरे लार्वा को खत्म कर देगी। तो लार्वा नहीं होगा तो फिर अपन बच जाएंगे, मलेरिया नहीं होगा, ठीक है। तो इसलिए गैम्बूजिया मछली का भी प्रयोग करते हैं।
खाइयों, जल निकास वाले क्षेत्र जो है, ठीक है, जल निकास वाले जो क्षेत्र हैं और अनुपोत दलदलों, सौपंस आदि में कीटनाशकों के छिड़काव किया जाना चाहिए, ठीक है। छिड़काव करेंगे तो वहां पर भी मच्छर नहीं होंगे नालियां वगैरह में, ठीक है। इसके अलावा दरवाजों और खिड़कियों में जाली लगानी चाहिए, दरवाजे और जो खिड़कियां उनमें जाली लगा देनी चाहिए ताकि मच्छर जो है वो आए नहीं, ठीक है। ये नॉर्मल बातें हैं ताकि मच्छर और अंदर ना घुस सके। भारतवर्ष के बहुत से भागों में हाल ही में रोगवाहक रोगवाहक वाहित एडिज मच्छर जो है डेंगू और चिकनगुनिया जैसे रोग का व्यापक रूप से फैलने के संदर्भ में इस उपाय को भी महत्वपूर्ण हो गए हैं। अब देखो, मैं आपको एक बात बता देता हूं, इससे पहले NEET 2024 से पहले डेंगू और जो आपकी, अब कुछ लोग इसको डेंगू कहते हैं भाई, है ना, लेकिन NCERT में डेंगू, और मैंने तो अभी तक अभी तक जितना बड़ा मैं हो गया हूँ सरकारी हॉस्पिटलों में या फिर प्राइवेट हॉस्पिटल में, मैंने जो पोस्टर्स देखे हैं उनमें भी डेंगू ही लिखा हुआ होता है, तो मुझे नहीं पता डेंगू होता है या फिर डेंगू होता है, लेकिन मैं डेंगू ही बोल रहा हूँ, बचपन से यही सुनते आ रहे हैं, ठीक है। तो डेंगू डेंगू और जो चिकनगुनिया है ये NCERT में तो अब, अब जितना है पहले भी इतना ही था, ठीक है, आज भी इतना ही है, ठीक है। तो इसको इस बार ही क्यों पढ़ाया जा रहा है, क्योंकि इस बार जो सिलेबस आया है ना नीट का, उसमें डेंगू और चिकनगुनिया अलग से एक टॉपिक ऐड कर दिया गया है, ठीक है। तो ये NCERT में डिटेल में नहीं है, लेकिन इसकी जो कुछ डिटेल्स होगी वो मैं कल आपको एक छोटा सा लेक्चर होगा जिसमें डेंगू और चिकनगुनिया जो है वो मैं पूरा कंप्लीट अच्छे से समझा दूंगा अल, अलग से, ठीक है। और यहां पर जो है अपन NCERT में इतना ही देखा, क्योंकि ये NCERT की रीडिंग चल रही है तो अपन NCERT के हिसाब से चलेंगे। बाकी डेंगू और चिकनगुनिया को जो है, क्योंकि इस बार अपनी सिलेबस में नीट के सिलेबस में ऐड कर दिया गया है, इसलिए अपन उनको डिटेल में करने वाले हैं, ठीक बात है। वो कल एक आपको लेक्चर मिल जाएगा। चलो जी आ जाओ। जीव विज्ञान में हुई प्रगति से हमें अनेक संक्रामक रोगों से निपटने के लिए कारगर हथियार मिल गए, जैसे टीका हो गया, वैक्सीन हो गई, ठीक है, टीका वैक्सीन तो एक चीज है कि उपयोग प्रतिरक्षीकरण कार्यक्रमों से चेचक जैसे जानलेवा जो रोग है उन पूरी तरह से उन्मूलन कर दिया गया। चेचक अब नहीं होता भाई, चेचक अब नहीं होता क्योंकि उसकी वैक्सीन बन गई है ना। वैक्सीन के इस्तेमाल से पोलियो, डिप्थीरिया, न्यूमोनिया, टिटनस जैसे अनेक संक्रामक रोगों रोगों को काफी हद तक अपन ने क्या कर लिया, नियंत्रित कर लिया है। जैव प्रौद्योगिकी, बायोटेक्नोलॉजी, जिसके बारे में आप बारहवें अध्याय में अपन पूरा चैप्टर बायोटेक्नोलॉजी का उसको पढ़ेंगे, ठीक है। चला पढ़ेंगे। नए नए और अधिक सुरक्षित वैक्सीन बनाने के लिए कगार पर हैं। प्रतिजैविकी, एंटीबायोटिक और अन्य दूसरी औषधियों की खोज ने भी संक्रामक रोगों को प्रभावी ढंग से उपचार करने में अपनी क्या करी है, सक्षम बनाया है हमें, ठीक है। आ जाओ, अब बात करेंगे अपन किसकी, मलेरिया की बात करेंगे। चलो मलेरिया, मलेरिया किसकी वजह से होता है? मलेरिया को स्टार्ट करने से पहले थोड़ा सा पानी पीऊंगा, आज काफी प्यास लग रही है, सर्दी का टाइम है फिर भी प्यास लग रही है, सही बात है, पानी तो पीना ही चाहिए। चलो मलेरिया, मलेरिया किसकी वजह से होता है? प्लाज्मोडियम की वजह से होता है। अब प्लाज्मोडियम जो है वो तीन टाइप के हैं जी, प्लाज्मोडियम वाइवैक्स है, प्लाज्मोडियम मलेरिया और प्लाज्मोडियम फैल्सीपेरम है। तीनों ही मलेरिया कोज करते हैं, तीनों की वजह से ही मलेरिया होता है। लेकिन ये वाली बात आपको ध्यान में रखनी है और बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि प्लाज्मोडियम जो फैल्सीपेरम है, प्लाज्मोडियम फैल्सीपेरम से अगर जो मलेरिया हुआ है वो कैसा होता है? दुर्दम मलेरिया होता है, मैलिग्नेंट मलेरिया होता है, मतलब ये बहुत ही गंभीर और घातक मलेरिया होता है, जानलेवा मलेरिया होता है, ठीक है। वापस एक बार रिपीट करूंगा फिर अपन आगे बढ़ेंगे। मैं कह रहा हूं मलेरिया जो है वो प्लाज्मोडियम से होता है। प्लाज्मोडियम तीन प्रकार के हैं, प्लाज्मोडियम वाइवैक्स, प्लाज्मोडियम मलेरिया और प्लाज्मोडियम आपका फैल्सीपेरम। तीनों से ही मलेरिया होता है जी, लेकिन प्लाज्मोडियम फैल्सीपेरम जो है इससे जो होने वाला मलेरिया है वो सबसे ज्यादा क्या होता है? दुर्दम मलेरिया होता है, गंभीर और घातक मलेरिया होता है। ये वाली बात याद रखोगे, एग्जाम में आई हुई है, ठीक है। आ जाओ, मादा एनोफिलीज मच्छर की वजह से होता है, ठीक है, ये वाली बात आपको ध्यान में रखनी है। और इसमें दो परपोषी होते हैं, क्या होते हैं? दो परपोषी होते हैं। कौन कौन से? मनुष्य और मच्छर। मनुष्य और मच्छर दो परपोषी होते हैं। ये क्या बना दिया अभी बीच में, ठीक है, मनुष्य और मच्छर दो इसमें परपोषी होते हैं, ठीक है। दो परपोषी किसके लिए होते हैं? ये मच्छर के लिए। ये जो एनोफिलीज, जो मादा एनोफिलीज मच्छर जो है, ठीक है, ये जो प्लाज्मोडियम, सॉरी प्लाज्मोडियम जो है, ये जो प्लाज्मोडियम है, ये अपना जीवन चक्र जो है वो दो लोगों पर रहकर पूरा करेगा। किस किस पर रहेगा? आधा जीवन चक्र ये मनुष्य में पूरा करेगा और आधा जीवन चक्र ये किसमें? मच्छर में पूरा करेगा। इस प्रकार से इसका जीवन चक्र चलता है। अगर मच्छर ना हो तो प्लाज्मोडियम का जीवन चक्र कभी पूरा नहीं होगा, और अगर इंसान ना हो तो प्लाज्मोडियम का जीवन चक्र कभी पूरा नहीं होगा। इसलिए ये पूरा एक साइकिल चलती है, उसमें क्या है, दो परपोषियों की सहायता होती है। आपको याद होना चाहिए, क्वेश्चन आ सकता है भाई, ठीक है। आ जाओ, अब अपन NCERT से करने वाले हैं इसको, ठीक है। आ जाओ NCERT में चलते हैं और पहले इस, इसको समझते हैं, इस चीज को समझ लेते हैं। बाकी मैंने थोड़ी सी ऊपर का ओवरव्यू तो आपको दे दिया, फिर अब इस चीज को समझते हैं कैसे मलेरिया होता है। मच्छर आया जी, आया मच्छर, हाथ पे काट लिया। कहां काटा? हाथ पे। जब वो काट रहा होता है, मच्छर जब काट रहा होता है, उसकी लार ग्रंथि के अंदर, ठीक है, मच्छर जो है, ये मच्छर है, ठीक है, ये काट रहा है, ये खून चूस रहा है, ठीक है। इस मच्छर की लार ग्रंथि के अंदर क्या है? स्पोरोजोइट्स है। क्या है? स्पोरोजोइट्स, जीवाणुज कहेंगे हिंदी में, क्या कहेंगे उनको? जीवाणुज कहेंगे। इसकी लार ग्रंथि के अंदर क्या है? स्पोरोजोइट्स, ठीक है। इतना ध्यान रखो भी, क्या कहां से है स्पोरोजोइट्स, क्या होते हैं अभी आगे बताऊंगा, लेकिन अभी इतना समझो कि ये जो मच्छर है इसकी लार ग्रंथि जो है, सलाइवरी ग्लैंड जो है, उसके अंदर क्या है? स्पोरोजोइट्स है, जीवाणुज है। ठीक बात है भैया, यहां तक तो क्लियर है। जीवाणु जो इसके लार, लार ग्रंथि के अंदर है, जब ये इस हाथ को काट रहा होगा, ठीक है, इसके अंदर खून चूस रहा होगा, तब वो जो है, जो जीवाणु जो है वो इस, इसके, इस इंसान के जिसका हाथ होगा उस इंसान के रक्त में वो चला जाएगा, बिल्कुल भैया जाएगा।
अब रक्त के अंदर जो जिस इंसान को मच्छर ने काटा है उस इंसान के रक्त के अंदर क्या चले गए हैं, जीवाणु चले गए हैं, स्पोरोजोइट चले गए हैं। अब रक्त जो है वो तो पूरे शरीर में घूमता है जी, बिल्कुल भैया घूमता है। तो अब वो है जो बढ़िया क्या रक्त में बहते बहते कहां जाएंगे, लीवर के पास में चले जाएंगे। ये जो जीवाणु जो है वो कहां चले जाएंगे, लीवर के अंदर चले जाएंगे। कहां चले जाएंगे, परजीवी जीवाणु जो रक्त द्वारा व्यक्ति के यकृत में चले जाते हैं, रक्त द्वारा, ठीक है, रक्त में आ गए थे वो, ठीक है, और उसके बाद में वो रक्त के साथ में बहते हुए कहां चले गए, यकृत में चले गए, ठीक है, लीवर के अंदर आ गए। अब लीवर की जो कोशिकाएं जो हैं उनके अंदर ये क्या करने लगे, अलैंगिक जनन करने लगे। क्या लगे करने लगे, अलैंगिक जनन करने लग गए लीवर की कोशिका के अंदर, ठीक है। अब भाई कोई एक कोशिका है उसकी एक लिमिट होती है, एक कोई कोशिका है उसकी एक लिमिट है, जैसे गुब्बारा है उसकी एक लिमिट होगी, उसमें आप हवा भरते जाओगे भरते जाओगे भरते जाओगे तो एक टाइम आएगा ना वो फट जाएगा गुब्बारा। वैसे ही लीवर की कोशिका जो है उसकी भी एक लिमिट है, उस कोशिका के अंदर ये क्या करने लगे, अलैंगिक जनन करने लगे, बिल्कुल भैया करने लगे। अलैंगिक जनन करते करते अपने आप को इतना, अपने आप का जो संख्या है वो इतनी बढ़ा ली, इतनी बढ़ा ली कि एक टाइम ऐसा आया कि जो लीवर की कोशिका वो बेचारी क्या होगी, फट गई, ठीक है। तो यहां पर देखो ये ये क्या था, स्पोरोजोइट्स, ये कहां गए, इस लीवर की सेल्स के अंदर, और ये अलैंगिक जनन कर रहे हैं, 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 और इतना अलैंगिक जनन कर लिया, इतना आपकी संख्या बढ़ा ली कि ये जो लीवर की जो सेल है बेचारी वो फट गई, ठीक है। लीवर की सेल यहां से फट गई और ये जो स्पोरोजोइट्स हैं, ये जो जीवाणु हैं, ये कहां आ गए, रक्त में आ गए, ठीक है। अब रक्त के अंदर आ गए तो ये कहां घुसे, लाल जो रक्त कणिकाएं, जो लाल रक्त जो कोशिकाएं हैं, जो रेड ब्लड सेल्स हैं, उनके अंदर आ गए। इस अब आरबीसी में आ गए। पहले अलैंगिक जनन कहां किया, लीवर की कोशिका के अंदर, उसके बाद में कहां आ गए, ये आरबीसी के अंदर, लाल रुधिर कोशिकाओं के अंदर। आरबीसी के अंदर भी वही काम किया इन्होंने, ठीक है, अलैंगिक जनन, ठीक है, एक था, फिर ऐसे अलैंगिक जनन करके बहुत सारे हो गए। अब आरबीसी भी क्या है, एक लिमिट है, ठीक है, लिमिट है, तो लिमिट है जी, तो ये क्या हो गई आपकी रेड ब्लड सेल्स है वो भी क्या हो गई, फट गई, ठीक है। और यहां से क्या निकला, ये आपके बहुत सारे स्पोरोजोइट्स जो है, आपके जो जीवाणु हैं वो निकले, ठीक है। अब एक चीज और आप नोटिस करना है यहाँ पे, ठीक है, ये जब आरबीसी फटती है ना, जो रुधिर कोशिका जो फटती है, लाल रुधिर जो कोशिका वो फटती है, तब एक विषैला पदार्थ निकलता है जिसको कहते हैं हीमोजोइन, टॉक्सिक सब्सटेंस निकलता है जिसको कहते हैं हीमोजोइन। और वही हीमोजोइन की वजह से क्या होती है, फीवर आती है, उसी की वजह से क्या आती है, बुखार आती है, ठीक है। तो बुखार क्यों आती है मलेरिया के अंदर, इसलिए आती है क्योंकि अलैंगिक जनन चलता रहता है इसका, और ये जो आरबीसी है जब फटती है तो इससे एक टॉक्सिक सब्सटेंस निकलता है जिसको क्या कहते हैं, हीमोजोइन कहते हैं, और उसी हीमोजोइन की वजह से क्या होती है, बुखार आती है। ठीक बात है क्या? अभी तक जितना भी चल रहा है वो सारा क्या चल रहा है, अलैंगिक जनन चल रहा है। कभी कहीं भी लैंगिक जनन की बात आई क्या, नहीं आई, सीधा क्या चल रहा है, अलैंगिक जनन चल रहा है। अब क्या हुआ, ये जो है, ठीक है, ये क्या बन गए यहां पर, ये मादा युग्मक बन गया, ठीक है, मादा है और ये नर है, ये क्या बना लेंगे यहां पर, युग्मक बनाएंगे अपने ना, अपने अपने इन्होंने युग्मक बना लिए, ठीक है। अब कोई दूसरा मच्छर आया, कोई दूसरा मच्छर आया, और मच्छर तो बहुत सारे हैं, दूसरा मच्छर आया और उसने उसी व्यक्ति को आके काट लिया। जब वो रक्त उसका खून चूस रहा होता है उसी टाइम पर उस खून के साथ में ये जो नर और मादा की क्या है, युग्मक भी उसके मुंह में चले जाएंगे। किसके मुंह में? मच्छर के मुंह में चले जाएंगे। चले गए जी। अब ये जो नर और मादा ये जो युग्मक है, इनमें क्या क्या होगा? निषेचन होगा जी आपस में। ये निषेचन कहां हो रहा है? ये निषेचन हो रहा है इस मच्छर के आमाशय में हो रहा है, ठीक है। ये इंसान के अंदर नहीं होता, मानव के अंदर नहीं होता। ये कहां होता है? निषेचन कहां होता है? ये होता है जी मच्छर के आमाशय में होता है। निषेचन हुआ, निषेचन से क्या बनेंगे? जीवाणुज बनेंगे। और ये जीवाणुज कहां चले जाएंगे? फिर मच्छर की लार ग्रंथि में जाएंगे। मच्छर की लार ग्रंथि में जाकर, ठीक है, मच्छर की लार ग्रंथि में जीवाणु चले गए। अब ये मच्छर जो है वापस किसी दूसरे इंसान को काटेगा और उसको काटेगा तो ये जीवाणु जो है उसके शरीर, उस इंसान के शरीर में वापस इंटर कर जाएंगे और इंटर करके लीवर में, लीवर की कोशिकाओं में अपना अलैंगिक जनन करेंगे। लीवर की कोशिकाओं की एक लिमिट है, वो फटेंगी और वो बाहर निकलेंगी वहां से। उसके बाद में वो लाल रुधिर कोशिकाओं के अंदर जाएंगे, लाल रुधिर कोशिकाओं के अंदर अलैंगिक जनन करेंगे, वहां पर वो लाल रुधिर कोशिकाएं फटेंगी, फटेंगी तो हीमोजोइन नाम का एक सब्सटेंस निकलेगा। उसी टॉक्सिक सब्सटेंस के कारण क्या होता है, बुखार वगैरह आती है। उसके बाद में इसके युग्मक बनते हैं और युग्मक जो है उसके बाद में कोई दूसरा मच्छर आएगा उसको काटेगा, तो युग्मक जो है वो कहां चले जाएंगे? उसके आमाशय के अंदर। आमाशय के अंदर निषेचन होगा, निषेचन होने के बाद में स्पोरोजोइट्स बनेंगे, जीवाणु बनेंगे और वापस कहां जाएंगे? लाल ग्रंथि में। लाल ग्रंथि से वापस वो काटेगा। इस प्रकार से पूरी साइकिल चलती रहती है। यहां पर देखो इस प्लाज्मोडियम को दो होस्ट की जरूरत पड़ी, दो क्या है, परपोषी होस्ट की जरूरत पड़ी है। इतना इतना कहां हो रहा है? मानव के अंदर काम हो रहा है, मानव परपोषी के अंदर काम हो रहा है। कहां हो रहा है? मानव परपोषी के अंदर। और ये वाला काम कहां हो रहा है? मच्छर परपोषी। तो दो परपोषी चाहिए किसको? प्लाज्मोडियम को। ये वाली बात आप, ये साइकिल आपको समझ में आई या नहीं आई? आई ना? चलो आ जाओ, NCERT रीड करते हैं। प्लाज्मोडियम यहां से करते हैं। मानव में कुछ रोग प्रोटोजोआ से भी होते हैं, आपने मलेरिया के बारे में सुना होगा, ठीक है। एक ऐसा रोग जिसके, जिससे मनुष्य कई सालों से लड़ता आ रहा है, प्लाज्मोडियम नामक एक छोटा सा प्रोटोजोअन है, इस रोग को के लिए उत्तरदायी है। प्लाज्मोडियम की विभिन्न जातियां प्लाज्मोडियम वाइवैक्स, प्लाज्मोडियम मलेरिया और प्लाज्मोडियम फैल्सीपेरम विभिन्न प्रकार के मलेरिया से उत, के लिए उत्तरदायी है, ठीक है। इनमें से प्लाज्मोडियम फैल्सीपेरम द्वारा होने वाला दुर्दम सबसे गंभीर और यह सबसे घातक हो सकता है, ठीक बात है। चलो आइए प्लाज्मोडियम के जीवन चक्र पर एक निगाह डालते हैं। जब संक्रमित मादा एनोफिलीज मानव को काटती है तो प्लाज्मोडियम जीवाणु स्पोरोजोइट्स के रूप में मानव शरीर में घुस जाते हैं। बता दिया मैंने आपको ये बात, ठीक है। जीवाणु संक्रामक रूप है, प्रारंभ में परजीवी यकृत में अपनी संख्या बढ़ाता है, यकृत में जाकर लीवर के अंदर, अंदर लीवर की सेल्स के अंदर अपनी संख्या बढ़ाएगा अलैंगिक जनन करके, और फिर लाल रुधिर कणिकाओं का पर आक्रमण करता है, जिससे लाल रक्त कणिकाएं फट जाती हैं। लाल रक्त कणिकाएं फटने के साथ ही एक अविषालु टॉक्सिक जो पदार्थ है वो हीमोजोइन, वो क्या निकलता है, और जिससे क्या है ठिठुरन और प्रत्येक तीन चार दिन के अंतराल में क्या होती है, बुखार आती है, ठीक है। ये देखो, ये वाली बात आपको ध्यान में रखनी है, इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आई हुई है।
हीमोजोइन पदार्थ निकलता है और ठिठुरन प्रत्येक तीन चार दिन में के अंतराल से आने वाली उच्च आवर्ती ज्वर के लिए उत्तरदायी है। ये वाली पॉइंट आपको ध्यान में रखना, ठीक है। जब मादा एनोफिलीज मच्छर किसी संक्रमित व्यक्ति को काटती है, ठीक है, तब परजीवी उस शरीर में प्रवेश करते हैं। उनका आगे का परिवर्तन कहाँ होता है? जब वे परजीवी मच्छर में बहुसंख्यात्मक रूप, रूप से बढ़ते रहते हैं और जीवाणुज बन जाते हैं। वापस क्या है, जीवाणुज बन जाएंगे जो इसकी लार ग्रंथि में जमा होने लग जाएंगे। जब यह मच्छर किसी मानव को काटता है, वापस काटेगा किसी मानव को, तो जीवाणु जो उसके शरीर में प्रवेश करता है। इस प्रकार से ऊपर वर्णित घटना जो है वो आरंभ हो जाती है, वापस ऐसे पूरी साइकिल जो है वो चलती रहती है। यह दिलचस्प बात है कि मलेरिया परजीवी को अपना जीवन चक्र पूरा करने के लिए मनुष्य और मच्छर दो परपोषियों की जरूरत पड़ती है। मादा एनोफिलीज रोगवाहक अर्थात रोग का संचरण करने वाला भी है। तो क्या आपका मादा एनोफिलीज मच्छर जो है, इसका नाम आपको याद रखना है, इसकी वजह से मलेरिया होता है। चलो ये क्या है, इसको आ, इसका वाहक है मलेरिया का। यहां तक समझ में आया, मलेरिया समझ में आ गया पूरा। आगे बढ़ते हैं, बात करेंगे प्रतिरक्षा की। प्रतिरक्षा वाला पढ़ लेते हैं अपन और फिर अपन कल करेंगे, ठीक है, प्रतिरक्षा पूरा करेंगे। इम्यूनिटी, प्रतिरक्षा क्या है? इम्यूनिटी। और आपने कुछ भी नहीं पता आपको, है ना, बायोलॉजी का भी नहीं पता, लेकिन इम्यूनिटी तो पता है, ठीक है। क्योंकि आज अगर आप मेरी वीडियो देख रहे हो, मतलब आप 2023 में तो नहीं जन्मे हो, मतलब कब जन्मे हो? 2020 थे तो पहले ही जन्मे हो आप सारे, ठीक है बात है। 2020 में कोरोना भी आप सबने देखा होगा, और उस टाइम पर इम्यूनिटी की बात इतनी भयंकर हुई है ना, क्या ही बताएं। हर कोई इम्यूनिटी के बारे में ज्ञान दे रहा था, ठीक है, कि इम्यूनिटी ये वो, इम्यूनिटी ये खाने से इम्यूनिटी बढ़ेगी, मेरी इम्यूनिटी ज्यादा है, इसकी इम्यूनिटी कम है, ये वो सारी बातें हुई, ठीक। इम्यूनिटी है क्या? मैं कह रहा हूं शरीर के अंदर एक ऐसा सिस्टम बनाया हुआ है, शरीर के अंदर एक ऐसा सिस्टम बनाया हुआ है जो क्या करता है, अगर मेरे शरीर के अंदर कोई रोगजनक आएगा तो मेरे शरीर का जो सिस्टम है वो क्या करेगा, उस रोगजनक को, उस रोगजनक से लड़ने की कोशिश करेगा, उसको रोग इतनी आसानी से करने नहीं देगा, ठीक है। अगर ये इम्यूनिटी सिस्टम अपने अंदर ना हो ना, तो अपन कब के मर जाएं, अपन कब के मर जाएं, इतने अपने अंदर इतने सारे रोग हो जाएं कि हमें समझ में नहीं आए। लेकिन ये इम्यूनिटी जो है ये उनको बचा के रखती है बहुत सारे रोगों से। जो छोटे मोटे जो आते हैं ना रोगजनक, उनको तो कुछ समझती नहीं है अपनी इम्यूनिटी, उनको तो मार देती है उसी टाइम पे। तो इम्यूनिटी क्या है, लड़ती है अपने शरीर की प्रतिरक्षा तंत्र है, अपने शरीर की अपनी रक्षा करती है, किससे? रोगजनकों से। तो परपोषी की, परपोषी कौन? हम, ठीक है, मानव। परपोषी की रोगकारक जीवों से लड़ने की क्षमता है, रोगकारक जो जीव है उनसे लड़ने की क्षमता है, उसे प्रतिरक्षी तंत्र कहते हैं, इम्यूनिटी सिस्टम कहते हैं। उसके, आ, उसके कारण ये प्रतिरक्षा मिलती है और उसको क्या कहते हैं, प्रतिरक्षा कहलाती है, ठीक है। समझ में आई है बात आपको? इम्यूनिटी तो सब समझते ही हो। दो प्रकार की होती है जी प्रतिरक्षा, दो प्रकार की होती है, एक होती है आपकी सहज प्रतिरक्षा और एक होती है उपार्जित प्रतिरक्षा। सहज प्रतिरक्षा को इंग्लिश में कहते हैं इनेट इम्यूनिटी और उपार्जित प्रतिरक्षा को कहते हैं एक्वायर्ड इम्यूनिटी। दोनों फर्क क्या है?
सहज प्रतिरक्षा जो है अपन जन्मजात होती है अपने अंदर, जन्म से होती है। जब अपन जन्मते हैं उसी टाइम से अपने अंदर सहज प्रतिरक्षा होती है, लेकिन उपार्जित जो प्रतिरक्षा है वो अपन टाइम के साथ में एक्सपीरियंस जब लेते हैं, धीरे धीरे अपन जब बड़े होते हैं तो अपन उपार्जित करते हैं उस प्रतिरक्षा को और अपन को वो प्रतिरक्षा मिलती है। कैसे मिलती है थोड़ी देर में बात करेंगे उसकी भी, ठीक है। देखो सहज प्रतिरक्षा तो जन्मजात है जी, उपार्जित प्रतिरक्षा के बारे में थोड़ी देर में बताऊंगा, पहले सहज प्रतिरक्षा को पढ़ लेते हैं। आ जाओ। सहज प्रतिरक्षा इनेट इम्यूनिटी जन्म से होती है जी। इसमें चार प्रकार के रोध होते हैं, चार प्रकार के बैरियर्स होते हैं, ठीक है। तो यहां पर सिंपल सी बात है कि यहां पर बैरियर लगाए गए हैं, रोध लगाए गए हैं। एग्जांपल देता हूं मैं आपको, ठीक है। ये मान लो हमारे पीएम है जी, पीएम है, ठीक है। जो पीएम जाएंगे तो वो आसपास क्या होंगे, एसपीजी के जवान होंगे, ठीक है, स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप के जवान होंगे। उसके बाद में जेड सी प्लस सिक्योरिटी होगी। उसके बाद में किसका घेरा होगा, एक मिनट सही से बनाते हैं इस घेरे को ताकि आपको समझ में आए। ये हमारे प्रधानमंत्री साहब हैं, ठीक है, यहाँ पर एसपीजी, ठीक है, यहाँ पर आ जाएगी जेड प्लस सिक्योरिटी, फिर आ जाएगी लोकल पुलिस का एक घेरा आ जाएगा, उसके बाद में ट्रैफिक पुलिस का घेरा आ जाएगा। क्या गए, चार प्रकार के घेरे आ गए, ठीक है भाई, पीएम है, इंपॉर्टेंट चीज है, ठीक है। अब देखो चार प्रकार के घेरे हैं, बिल्कुल भैया ठीक बात है आपकी, ध्यान से समझना इसको ना, हाँ पॉलिटिक्स नहीं, पॉलिटिक्स नहीं फालतू ये, ठीक है, ध्यान से समझो। चार प्रकार के घेरे हैं। अब किसी को अगर मिलना हो, पीएम से मिलना हो तो क्या बिना अपॉइंटमेंट के, ठीक है, तो कैसे मिल सकता है, ठीक है। सबसे पहले वो कहां आएगा, पहला घेरा उसके पास में आएगा, किसके पास में, ट्रैफिक पुलिस। ट्रैफिक पुलिस ध्यान रखती है कि भाई ट्रैफिक एक मिनट भी अगर लेट हो गए पीएम साहब तो फिर तो मतलब काफी काम रुक जाएगा ना देश का। तो ट्रैफिक पुलिस उसको भगा देगी कि ऐसे नहीं मिलते भाई, प्रधानमंत्री है, ऐसे थोड़ा ना मिलते हैं, तो ऐसे ही आ गया उठ उठ के कि मैं प्रधानमंत्री से मिलना है, तो ट्रैफिक पुलिस उसको भगा देगी। अगर मान लो थोड़ा वो व्यक्ति चालाक रहा और वो क्या है, ट्रैफिक पुलिस को भेद कर, ट्रैफिक पुलिस को चकमा देके आगे एक इस पहली जो बैरियर है उसको क्रॉस करके दूसरे बैरियर पे आ जाता है। पहला बैरियर को उसने चकमा दे दी और वो दूसरे बैरियर के पास में आ गया। दूसरा बैरियर किसका, लोकल पुलिस का। लोकल पुलिस तो पता ही है वो कैसे बोलते हैं, ठीक है, वो उसको भगा देगी, ठीक है, कि भाई क्यों फालतू दिमाग खराब कर रहा है, दो तीन उसको बढ़िया वाले शब्दों में उसको देगी जवाब और उसको भगा देगी, ठीक है। चलो मान लो वो थोड़ा और शातिर रहा और वो पुलिस को भी भेद के आ गया, लोकल पुलिस को भी, फिर कौन है, जेड प्लस सिक्योरिटी, वो बड़े बड़े बंदूकों वाले, ठीक है, वो भाई वो उसको नहीं छोड़ेंगे फिर तो, ठीक है, वो उसको भगा देंगे, ठीक है, वो उसको भगा देंगे। अगर उनसे भी ये बच के निकल गया, ठीक है, तो फिर आगे कौन है, एसपीजी के जवान है, और वो तो बिल्कुल नहीं छोड़ने वाले कि भाई तू इतनी तीन तू बैरियर्स तोड़ के आ गया, ठीक है, तो मतलब तेरे इरादे नेक तो नहीं है, चाहे तू कोई भी हो भाई, ठीक है, तू कहीं कितना ही सताया हुआ हो, लेकिन पीएम है भाई, ऐसे थोड़ा ना मिल सकते हैं कि आप ऐसे किसी को ऐसे ही आ रहे हो, ठीक है, ऐसे नहीं मिल सकते, ठीक है, एक प्रोटोकॉल होता है। तो वो क्या करेंगे, या तो इसको बोलेंगे भाग जा, वरना इसको मारेंगे वहीं पे, ठीक है।
तो ये क्या है, इस प्रकार मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि चार प्रकार की इस प्रकार से बैरियर्स है। वैसे ही मैं आपको बॉडी से रिलेट करता हूं, बॉडी के अंदर भी आपकी जो सहज आपकी प्रतिरक्षा जो है इसके अंदर चार प्रकार की क्या है, बैरियर्स हैं। कौन कौन से, उनकी बात करेंगे आज, ठीक है। जन्म से होती है, इसमें चार प्रकार के रोध होते हैं। ये विशिष्ट नहीं होती है, विशिष्ट नहीं होती, नॉन स्पेसिफिक होती है। कोई भी इंसान हो, अब जैसे देखो ये वाला बैरियर जो है, ये जो चार बैरियर है ये सबके लिए हो, कोई आम इंसान है उसके लिए भी चार बैरियर रहेंगे, कोई कलेक्टर आ जाए भाई, ठीक है, उसके लिए भी ये चारों बैरियर रहेंगे। अगर वो कलेक्टर ड्यूटी में नहीं है, ठीक है, तो वो क्या है, उसके लिए भी ये चार बैरियर रहेंगे। कोई भाई कहीं का बिजनेसमैन हो उसके लिए भी ये चार बैरियर रहेंगे, उसको भी क्रॉस करना पड़ेगा। ऐसे थोड़ा ना डायरेक्ट पीएम से मिलेगा, बिना अपॉइंटमेंट के नहीं मिल सकता जी। तो चाहे कोई भी इंसान हो उसके लिए कोई स्पेसिफिक नहीं है, विशिष्ट नहीं है कि भाई ये आम आदमी के लिए है और किसी के लिए नहीं, नहीं सबके लिए ये बैरियर रहेंगे, है ना। तो वैसा ही यहां पर है, सहज प्रतिरक्षा जो है ये विशिष्ट नहीं होती, नॉन स्पेसिफिक है, चाहे वो आपका जुकाम का वायरस आए उसके लिए भी ये चार बैरियर होंगे, ठीक है, चाहे वो एड्स का है तो उसके लिए भी चार बैरियर हैं, ठीक है, चाहे वो आपका टाइफाइड का, सबके लिए क्या है ये चार बैरियर है, ठीक है। आ जाओ, पहला कौन सा, शारीरिक रोध। पहला कौन सा है, शारीरिक रोध, फिजिकल बैरियर। फिजिकल बैरियर आपकी त्वचा हो गई, फिजिकल बैरियर है। कोई रोगाणु आएगा, कोई रोगजनक आएगा, वो त्वचा के अंदर से घुसने की कोशिश करेगा लेकिन घुस नहीं पाएगा, ठीक है। तो त्वचा क्या है, एक यहां पर शारीरिक रोध हो गया। उसके अलावा क्या, श्लेष्मा आलेप, श्लेष्मा आलेप म्यूकस कोटिंग। अगर आप त्वचा से उसको घुसने नहीं दोगे तो रोगजनक कहेगा मैं आपके मुंह से चला जाऊंगा, ठीक है, क्या करेगा, मैं तेरे को दिखूंगा थोड़ा ना, मैं तेरे मुंह से चला जाऊंगा, त्वचा से नहीं घुस सकता। तो हमने कहा कि ठीक है, मुंह से घुस के तो दिखा। जैसे वो मुंह के अंदर घुसा तो क्या देखा उसने, एलिमेंट्री कैनाल के अंदर क्या है, श्लेष्मा का जी आलेप लगाओ, म्यूकस की कोटिंग है जी, ठीक है। जैसे ही वो इंटेस्टाइन के अंदर जाएगा, सॉरी अपने घट के अंदर जो एलिमेंट्री कैनाल है उसके अंदर जाएगा तो म्यूकस जो है उसको पकड़ लेगा, ठीक है, तो उसको रोगजनक को पकड़ लिया जाएगा। अगर वो कहेगा कि मैं तो श्वसन पथ तेरे नाक से होते हुए चले जाऊंगा, नाक के अंदर भी अपने क्या श्वसन पथ के अंदर भी क्या है, म्यूकस की कोटिंग है, वो भी वहां पकड़ा जाएगा। जनन मूत्र पथ है, इससे जाएगा तो वहां पर भी उसको पकड़ लिया जाएगा। तो ये क्या होगा, पहला इसका रोध होगा शारीरिक रोध, किसको जाने से रोक दिया जाएगा। अगर मान लो इस रोध को भेद कर वो आगे चला जाता है तो दूसरा रोध अपने पास में कौन सा, कायिकीय रोध। दूसरा रोध कौन सा है, कायिकीय रोध, ठीक है। अपना मेन मोटिव क्या है कि घुसने नहीं देना है किसको, जो कोई भी रोगजनक है, कोई किसी भी रोग का रोगजनक कोई विशिष्ट नहीं है, सबके लिए सेम ही मैकेनिज्म है, ठीक है, सबके लिए थप्पड़ी है, ठीक है। चलो आ जाओ, फिजिकल फिजियोलॉजिकल बैरियर, पहला फिजिकल था, दूसरा फिजियोलॉजिकल बैरियर। इसमें शरीर के कुछ स्राव है, शरीर के कुछ स्राव है। जैसे बात करें आमाशय में अम्ल है, ठीक है, आमाशय अपने पेट के अंदर क्या होती है, अम्ल होती है, एसिड होती है, एचसीएल जो हाईली एसिडिक होती है। तो बहुत सारे जीवाणु तो क्या है उस एसिडिक एसिड के अंदर, एचसीएल के अंदर जाने से ही मर जाएंगे, तो वो आगे बढ़ नहीं पाएंगे, अपना काम नहीं कर पाएंगे। दूसरा मुंह में लार, अगर कोई मुंह से जाएगा तो मुंह के अंदर लार होती है, ठीक है, तो लार से भी क्या है, मर जाएंगे। आंखों में जाए, आंखों से अगर होने जाने की कोशिश करेंगे तो आंखों में आंसू होते हैं, और आंसुओं में क्या होता है पता है आप सबको, लाइसोजाइम होता है। आप मैं लिख भी देता हूं, चलो लाइसोजाइम, तो उसमें मर जाएगा वो, ठीक है। अगर वो कान से होते हुए जाना चाहेगा तो कान में क्या होता है, सेरुमेन होता है, ईयर वैक्स, ठीक है, अरे ऐसे घुमाते हो, ठीक है, वो समझ गए ना, उसको क्या कहते हैं, ईयर वैक्स कहते हैं। पित्त, ठीक है, अगर मान लो पेट से नीचे चला गया तो वहां पर क्या पित्त मिलेगा उसको, ठीक है, पित्त से मर जाएगा। फिर ऑयल और पसीना, पसीना आएगा तो पसीना भी क्या है, उसको रोकने का काम करता है, रोगजनकों को रोकने का काम करता है। यहाँ पर देखो आपने ऑयल, ऑयली स्किन होती है जिनकी, ठीक है, ऑयल निकलता है तो वो भी क्या है, रोगजनकों को रोकने का काम करता है। तो ये दो, दो आपको रोध बता दिए। मान लो ये दोनों रोधों को भेद के वो चला गया, दोनों बैरियर्स को भेद के चला गया, चला पहला आपका जो शारीरिक था उसको भी भेद के चला गया वो, दूसरा आपका कायिक था उसको भी भेद के चला गया। तीसरा फिर आया कोशिकीय रोध, कोशिकीय रोध, सेलुलर बैरियर। सेलुलर बैरियर में कौन सा है, मान लो शरीर के अंदर घुस गया वो रोगजनक, ठीक है। अब देखो पीएमएनएल है जी, अपने पास में क्या है, पीएमएनएल, पॉलीमॉर्फोन्यूक्लियर ल्यूकोसाइट, ये फुल फॉर्म है, हिंदी में कहते हैं इसको बहुरूप केंद्रक श्वेताणु उदासीन रंजी, ठीक। ये क्या करेगा, ये खाता है, कोई भी रोगजनक आ जाएगा उसको खा जाएगा, भक्षकाणु क्रिया दिखाता है, है ना। तो कोई रोगजनक अगर इन पहले दो बैरियर्स जो है अपने उनको भेद के अगर अंदर चला भी जाएगा तो पीएमएनएल क्या करेगा, उसको खा जाएगा। मान लो पीएमएनएल के बस की बात, बात भी नहीं हुई तो अपने पास में क्या मोनोसाइट है, मोनोसाइट क्या कहते हैं, एक केंद्राकाणु, ठीक है। अब मोनोसाइट जो है उसको क्या कर जाएगा, खा जाएगा, ठीक है। मोनोसाइट, अगर मान लो मोनोसाइट से भी काम नहीं बना तो कौन है अपने पास में, प्राकृतिक मारक है। कौन है, प्राकृतिक मारक, नेचुरल किलर सेल्स है अपने पास में। ये क्या करती है, ये करती है जी, ये मान लो क्या है, रोगाणु है, ये क्या है, रोगाणु, और रोगाणु में क्या करते हैं, इतने छेद करती हैं, इतने छेद करती हैं, इतने छेद करते हैं कि वो कंफ्यूज हो जाता है कि सांस कहां से ले और डैश डैश, ठीक है। तो किसका नाम है, प्राकृतिक मारक। ये क्या करता है, इसमें छेद कर देता है। छेद करेगा तो क्या होगा, इसमें बहुत सारा शरीर के अंदर अपने तरल्स भी हैं, फ्लूइड भी है और आयंस भी है, वो सारे इस रोगजनक के अंदर भर जाएंगे। भर जाएंगे तो रोगजनक क्या है, फट जाएगा और मर जाएगा, ठीक है। तो ये क्या कौन करता है, काम करता है, प्राकृतिक मारक, ठीक है। अब मान लो प्राकृतिक मारक से भी काम नहीं बना तो फिर कौन है, मैक्रोफेज बैठा है। मैक्रोफेज क्या करेगा, ये भक्षकाणु क्रिया दिखाता है, खा जाएगा उसको, रोगजनक को, ठीक है। मान लो इस बैरियर को भी, कोशिकीय बैरियर से भी काम नहीं चला, ठीक है, तीसरा बैरियर भी फेल हो गया, तो चौथा बैरियर अपने पास में कौन, साइटोकाइन रोध, ठीक है। ये क्या करता है, अगर विषाणु संक्रमित कोई कोशिका है, विषाणु संक्रमित कोई कोशिका है तो वो इंटरफेरोन नामक प्रोटीन का एक स्रवण करती है। अब मैं आपको ये समझाता हूं मैकेनिज्म, ध्यान से समझना। साइटोकाइन रोध कैसे काम करता है। ये मान लो एक कोशिका है, ये क्या है, एक कोशिका, एक वायरस आया जी, एक वायरस आया, ठीक है, ये वायरस घुस गया, तीन वो आपके जो बैरियर्स थे उनको रोध के, उनको चकमा दे के कैसे भी वो क्या है यहां पर पहुंच गया और इसको क्या कर दिया, संक्रमित कर दिया, संक्रमित कर दिया, ठीक बात। अब ये कोशिका क्या हो गई, संक्रमित हो गई, ठीक है। लेकिन ये कोशिका जो इसमें एक शक्ति है, क्या शक्ति है, ये क्या करेगी, ये करेगी एक प्रोटीन बनाएगी, ठीक है, एक प्रोटीन बनाएगी जिसको क्या कहेंगे अपन, इंटरफेरोन, एक प्रोटीन बनाएगी इंटरफेरोन।
इंटरफेरॉन। और यहां पर बाकी की कोशिका भी और भी कोशिका होंगी, ठीक है, ये स्वस्थ कोशिकाएं, ये सारी क्या है, स्वस्थ कोशिकाएं। इसने ऊपर क्या बना ली, इंटरफेरॉन नाम की प्रोटीन बना ली। अब ये प्रोटीन से क्या पता लगेगा, ये इंटरफेरॉन प्रोटीन जो है वो चिल्ला चिल्ला कर इन सब बाकी सारी कोशिकाओं को बताती है कि भैया मैं तो क्या हो चुकी हूं, संक्रमित हो चुकी हूं और मुझे इस वायरस ने संक्रमित किया। ये सारी इंफॉर्मेशन बाकी अपनी कोशिकाओं जो है इनको देती रहेगी कि इस वायरस ने मुझे संक्रमित किया है और ये आ गया है, अब ये आपको भी संक्रमित करेगा, आप पर भी अटैक करेगा, इसलिए आप पहले ही क्या बना लो, एंटीबॉडी बना लो इसके खिलाफ और इसको मार दो, ठीक है। तो ये वाली जो कोशिका है खुद तो मर जाती है, लेकिन दूसरी कोशिकाओं को क्या कर देती है, इंफॉर्मेशन दे देती है, और वो कोशिकाएं क्या करती है, पहले से क्या बना लेती है, एंटीबॉडी बना लेती है। इस प्रकार से चार क्या है अपने पास में बैरियर होते हैं, ठीक है। इम्यूनिटी के अंदर कौन सी इम्यूनिटी के अंदर आते हैं, ये सहज प्रतिरक्षा के अंदर आते हैं, इनेट इम्यूनिटी के अंदर। ये जन्म से होती है, इसमें चार प्रकार के रोध होते हैं, कौन कौन से बता दिया मैंने आपको, और ये विशिष्ट नहीं होती, नॉन स्पेसिफिक होती है, ठीक है। आ जाओ, इसको NCERT से कवर कर लेते हैं, फिर अपन आगे बढ़ेंगे। प्रतिरक्षा, हमें रोज बड़ी संख्या में संक्रामक कारकों का सामना करना पड़ता है, बिल्कुल भैया सही बात है, परंतु इनमें से कुछ ही रोग का शिकार बन पाते हैं। हर जो जो आपके रोगजनक है वो सारे रोगजनक जो है वो रोग नहीं कर पाते, ठीक है, क्योंकि अपना इम्यून सिस्टम उनसे लड़ जाता है, ठीक। इसका कारण यह है कि हमारा शरीर अधिकांश बाह्य कारकों कारकों से अपनी रक्षा कर लेता है। परपोषी की रोग कारक जीवों से लड़ने की जो क्षमता है उसे प्रतिरक्षी तंत्र के कारण मिली है, प्रतिरक्षा इम्यूनिटी कहलाती है, ठीक है। प्रतिरक्षा दो प्रकार की होती है, सहज प्रतिरक्षा और उपार्जित प्रतिरक्षा, बता चुका हूं आपको। सहज प्रतिरक्षा, सहज प्रतिरक्षा इनेट इम्यूनिटी कहेंगे इसको इंग्लिश में, ठीक है। एक प्रकार की अविशिष्ट रक्षा है, अविशिष्ट मतलब किसी की विशेषता नहीं है कि भैया ये सिर्फ आपकी टाइफाइड से ही करेगी या फिर किसी पर विशेष रोग से करेगी, नहीं, सारे रोगों से इस सेम प्रकार की ही रोध होंगे इसमें, ठीक है। जो जन्म के समय से मौजूद होती है, यह प्रतिरक्षा हमारे शरीर में बाह्य कारकों के के प्रवेश के सामने विभिन्न प्रकार के रोध खड़ा करने से हासिल होती है। सहज प्रतिरक्षा में चार प्रकार के रोध होते हैं। पहला है शारीरिक रोध, फिजिकल बैरियर कहेंगे, बता चुका हूं आपको। हमारे शरीर पर त्वचा मुख्य रोध है जो सूक्ष्म जीवों को प्रवेश से रोकता है। श्वसन, जठरांत्र जो आपका गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल, आपका जीआईटी बता दिया मैंने आपको ना, और जनन मूत्र पथ की से आश्रित करने वाली एपिथेलियम का श्लेष्मा आलेप है, म्यूकस कोटिंग होती है जो म्यूकस क्या पकड़ लेता है, भी शरीर में घूमने वाला रोगाणुओं को रोकने में सहायता करता है। दूसरा अपना कायिकीय रोध, ठीक है, बता चुका हूं, फिजियोलॉजिकल बैरियर। आमाशय में अम्ल, मुंह में लार, आंखों में आंखों के आंसू, ये सभी क्या है, रोगाणु वृद्धि रोकते हैं, ठीक है। कोशिका रोध, सेलुलर बैरियर, सेलुलर बैरियर में आ जाएंगे हमारे शरीर में रक्त में बहुरूप केंद्र श्वेताणु उदासीन रंजी पीएमएनएल है, ठीक है। जैसे कुछ प्रकार के श्वेताणु एक, एक केंद्रकाणु मोनोसाइट्स हैं और तथा प्राकृतिक मारक लिम्फोसाइट्स हैं, और के प्रकार में ऊतकों में बृहत भक्षकाणु मैक्रोफेजेस हैं, ठीक है। रोगाणुओं का भक्षण करते हैं, मतलब उनको खा जाते हैं, ये मैं आपको बता ही दिया। साइटोन रोध, ठीक है, साइटोन रोध क्या है, साइटो साइटोकाइन रोध, साइटोन बोलते हैं साइटोकाइन रोध। विषाणु संक्रमित कोशिकाएं इंटरफेरोन नामक प्रोटीन का स्रवण करती हैं और ये असंक्रमित कोशिकाओं को आ, और आगे विषाणु संक्रमण से बचाती है। ये मैंने आपको बता दिया, इंटरफेरोन प्रोटीन निकालती है और वो सबको इंफॉर्मेशन दे देती है, बाकी सारी जो कोशिकाएं हैं उनको क्या देती है, इंफॉर्मेशन दे देती है। अब आगे अपन आज ही पढ़ें या फिर कल पढ़ें यार, हम्म, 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 चलो कर लें, क्या कर लेते हैं, चलो इसको भी कर लेते हैं, उपार्जित प्रतिरक्षा कर लेते हैं। उपार्जित प्रतिरक्षा क्या होती है, इन एक्वायर्ड इम्यूनिटी कहते हैं इसको, एक्वायर्ड इम्यूनिटी, ठीक है। और ये जो इम्यूनिटी है ये जन्म के बाद अपन को मिलती है, जन्म के बाद अपन जन्म जाते हैं उसके बाद में अपन को कोई रोग होता है, ठीक है। पहली बार जब रोग होगा, ठीक है, तो अपन को पता नहीं रहेगा, ठीक है, अपनी जो इम्यून सिस्टम उसको पता नहीं रहेगा। इसको ऐसे समझो, किसी देश के अंदर, किसी देश के अंदर कोई आतंकवादी घुसा है तो पहली बार में अगर वो अटैक करेगा, अचानक अटैक करेगा, तो वो उसके पास में, वो तो जो आतंकवादी होगा वो तो पूरी तैयारी के साथ में करेगा, लेकिन फौज थोड़ा ना तैयार है, उसको फौज को थोड़ा ना पता है कि भैया ये कोई अटैक करने वाला है। तो वो लोग जो है बहुत बड़ी बड़े क्या है मशीन गन्स, रॉकेट लॉन्चर, अलग अलग, मतलब मेरे को इतने नाम पता है ना, ठीक है, जो भी है वो लेके आएंगे और बहुत हाईटेक जो है बंदूकें वो लेके आएंगे और क्या है पहली बार में वो आक्रमण कर देंगे। लेकिन अगली बार अपन को पता लग जाएगा कि भैया ऐसे भी क्या हो सकता है, आक्रमण हो सकता है, तो अपन क्या करेंगे, पहले से ही उसके खिलाफ क्या बना लेंगे, बहुत सारे अलग अलग प्रकार के क्या बना लेंगे अपन, अपन हथियार बना लेंगे। तो अगली बार अगर वो क्या करेगा, आक्रमण करेगा, तो हम क्या करेंगे, पहले से ही क्या अपने पास में हथियार तैयार रहेंगे और अपन भी ईंट का जवाब पत्थर से देंगे। सही बात है या नहीं है? बिल्कुल सही बात है। सेम अपने शरीर के साथ में पहली बार कोई रोगजनक अपने अंदर इंटर करेगा तो पहली बार तो शरीर अपना जो इम्यूनिटी वो समझ नहीं पाएगी, ठीक है, उसके लिए अच्छा नया रहेगा ना यार, वो रोगजनक नया अचानक से आ गया तो इम्यूनिटी जो लड़ेगी लेकिन इतनी बढ़िया से नहीं लड़ पाएगी कि उस रोगजनक को खत्म करे, तो थोड़ा सा अपन को रोग हो जाएगा। लेकिन अगली बार जब वही रोगजनक अपने शरीर में अंदर आएगा तो पहले से उसके खिलाफ क्या होंगी, एंटीबॉडी होंगी, और दूसरी बार उसको रोग नहीं करने देगा। ठीक बात है क्या? जैसे हम स्मॉल पॉक्स की बात करें, स्मॉल पॉक्स जो वो जीवन में एक बार होता है, क्यों? इसलिए होता है क्योंकि एक बार जब हो जाएगा तो अगली बार वापस इसलिए नहीं होगा क्योंकि उसके खिलाफ क्या बन चुके हैं, एंटीबॉडी बन चुकी होती है। आ जाओ, ये सिर्फ कशेरुकी में पाई जाती हैं, जो आपके वर्टिब्रेट्स हैं उन्हीं के अंदर ये पाई जाती हैं। ये विशिष्ट होती हैं, विशिष्ट होती हैं मतलब जो आपकी जो एंटीबॉडी, जो एक्वायर्ड इम्यूनिटी होती है वो विशिष्ट होती है। कैसे? आपकी जो किसी को न्यूमोनिया हो गया तो उसके लिए विशिष्ट हो जाएंगी, ठीक है, उसके लिए विशिष्ट क्या बन जाएंगी, एंटीबॉडी बन जाएंगी, जो विशेष न्यूमोनिया के लिए होंगी कि भैया ये वाली एंटीबॉडी तो न्यूमोनिया के लिए ही है। जैसे सहज प्रतिरक्षा उसमें चार रोग थे वो सबके लिए है, लेकिन इसमें एंटीबॉडी जो बनेगी वो विशिष्ट बनेगी। टाइफाइड के लिए एंटीबॉडी बनी है तो विशिष्ट टाइफाइड के लिए ही बनेगी वो, है ना। इस प्रकार से ये खुद की कोशिकाओं और दूसरी कोशिकाओं को पहचान लेती हैं। खुद की कोशिकाओं को और दूसरी कोशिकाओं को, मतलब अपने खुद की शरीर की कोशिकाएं और दूसरे शरीर की कोशिकाएं हैं उनको पहचान लेती है। भैया दूसरे शरीर की कोशिकाओं से क्या मतलब है, हमारे शरीर के अंदर तो हमारी कोशिकाएं होंगी नहीं जी। किसी इंसान के अंदर कोई अगर मान लो किसी का ऑर्गन मान लो फेल हो गया तो ऑर्गन अपन को ट्रांसप्लांट करना पड़ता है, तो किसी दूसरे इंसान का ऑर्गन अपन उसमें लगाएंगे तो ये जो अपना जो इम्यून सिस्टम है, जो आपका उपार्जित प्रतिरक्षा है, ये पहचान लेता है कि ये वाला तो अपना ऑर्गन नहीं है तो किसी और का ऑर्गन है। थोड़ी देर में अपन आगे बात करेंगे इसके बारे में, है ना।
तो स्वयं और पर में ये भेद करना जानता है। इसमें मेमोरी होती है। किसमें मेमोरी होती है? जो उपार्जित प्रतिरक्षा, इसमें मेमोरी भी होती है। कैसे मेमोरी होती है भैया? मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया कि जब अपने पहली बार बीमारी होती है, पहली बार कोई रोगजनक आया है, तो उससे अपना शरीर लड़ता है, लेकिन इतनी बढ़िया से नहीं लड़ पाता क्योंकि अचानक आया वो। अगली बार जब सेम रोगजनक आएगा अपने शरीर में तो वो रोग नहीं पकड़ पाएगा। क्यों नहीं कर पाएगा? क्योंकि हमारे जो उपार्जित प्रतिरक्षा, इसके पास में क्या थी? मेमोरी थी। और वो मेमोरी से उसको याद रहेगा कि यार ये तो कुछ सालों पहले आया था, इसने रोग किया था, इसके खिलाफ तो मैंने पहले से एंटीबॉडी बना रखी है। उसकी मेमोरी एक्टिवेट हो जाएगी, उसने वो एंटीबॉडी निकालेगा अपना और उस पर छोड़ देगा, सारी बंदूकें चला देगा उस पर और उस रोगजनक को मार देगा। इस प्रकार से इनमें मेमोरी होती है। तरल प्रतिरक्षा दो प्रकार की ये प्रतिरक्षा होती है, ठीक है। ये जो आपकी सब प्रतिरक्षा, ये दो प्रकार, उपार्जित प्रतिरक्षा दो, दो प्रकार की है, तरल प्रतिरक्षा और कोशिक माध्यित, कोशिका माध्यित प्रतिरक्षा। तरल प्रतिरक्षा को कहेंगे ह्यूमरल इम्यूनिटी और जो आपकी कोशिका माध्यित प्रतिरक्षा को कहेंगे सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी। तरल प्रतिरक्षा के अंदर कौन आएगा? बी लिम्फोसाइट, बी लसीकाणु जिसको कहेंगे, और जो कोशिका माध्यित प्रतिरक्षा के अंदर कौन आएंगे? टी लसीकाणु आएंगे, ठीक है। जो बी लसीकाणु है इनका क्या काम है? इनका काम है जी, ये काम कराएंगे एंटीबॉडी बनाने का काम है इनका। किसका क्या काम है इसका? एंटीबॉडी कौन बनाएगा? ये जो बी लसीकाणु एंटीबॉडी बनाती हैं और टी लसीकाणु ये क्या करती हैं? खुद की कोशिकाओं में और दूसरी कोशिकाओं में भेद करने का काम करती है। ये भाई ये मेरी कोशिका है और ये तो यार किसी और का ऑर्गन आ गया, ये तो कोई दूसरे का ना, ये कौन बताता है? टी लसीकाणु। और ये बी लसीकाणु एंटीबॉडी बनाती है, ठीक है। एक बार इतना NCERT से कर लेते हैं आज। दूसरी ओर उपार्जित प्रतिरक्षा रोगजनक विशिष्ट होती है, बता चुका हूं आपको। इसका अभिलक्षण स्मृति, स्मृति है, मतलब मेमोरी पर काम करती है, स्मृति मतलब मेमोरी पर काम करती है। इसका अर्थ यह है कि हमारे शरीर में जब पहली बार किसी रोगजनक से सामना होता है पहली बार, तो यह एक अनुक्रिया रेस्पॉन्स करता है जिसे निम्न तीव्र, निम्न तीव्रता की प्राथमिक अनुक्रिया कहते हैं। निम्न होगा, पहला जो लड़ाई होगी उसमें वो बहुत हल्की लड़ाई होगी, क्योंकि अपने शरीर जो है उसके लिए तैयार ही नहीं था उस लड़ाई के लिए, एकदम से आ गया रोगजनक जो वो नया है बिल्कुल, ठीक है। चलो, बाद में उसी रोगजनक के से सामना होने पर बहुत ही उच्च तीव्रता की, उच्च तीव्रता की द्वितीयक और पूर्ववर्ती एनामनेस्टिक अनुक्रिया होती है। अगर वही रोगजनक दूसरी बार आएगा तो एकदम तीव्रता से क्या होगी, लड़ाई होगी बिल्कुल, और रिस्पॉन्स बहुत तीव्र आएगा, ठीक है, एनामनेस्टिक रिस्पॉन्स आएगा। इसका कारण यह, यह तथ्य है कि हमारे शरीर को प्रथम मुठभेड़ की स्मृति है, पहली बार जो लड़ाई हुई थी उसकी इसको याद रही है, ठीक है। चलो आ जाओ। प्राथमिक और द्वितीयक प्रतिरक्षा अनुक्रियाएं हमारे शरीर के रक्त में मौजूद दो विशेष प्रकार की लसीकाणुओं द्वारा होती हैं। हमारे शरीर के अंदर दो प्रकार की लसीकाणु हैं, बी लसीकाणु और टी लसीकाणु। रोगजनकों की अनुक्रिया में बी लसीकाणु हमारे रक्त में प्रोटीनों की सेना को उत्पन्न करती है, और प्रोटीनों की सेना कौन है? एंटीबॉडीज, ठीक है, ताकि वे रोगजनकों से लड़ सकें। ये प्रोटीन प्रतिरक्षी एंटी एंटीबायोटिक्स या एंटीबॉडीज हैं, ना, एंटीबायोटिक्स क्या एंटीबॉडीज हैं, ठीक है, एंटीबॉडीज कहलाती हैं। टी प्रतिरक्षी, टी कोशिकाएं जो है आपकी, वो खुद को प्रतिरक्ष, प्रतिरक्षियों का श्रवण नहीं करती, खुद वो एंटीबॉडीज नहीं बनाती, टी जो आपकी जो टी लसिकाणु वो क्या है, एंटीबॉडी नहीं बनाती, बी लसिकाणु एंटीबॉडी बनाती है, लेकिन प्रोटीन उत्पन्न करने में बी लसिकाणु की सहायता करती है, ठीक है। एक बार वापस नोट्स में लेके चलता हूं। बी लसिकाणु एंटीबॉडी बनाती है, प्रतिरक्षी बनाती है, टी लसिकाणु खुद प्रतिरक्षी नहीं बनाती, लेकिन टी बी की मदद करती है। टी लसिकाणु जो है बी लसिकाणु की मदद करती है प्रतिरक्षी बनाने में, ठीक है। आ जाओ। प्रत्येक प्रतिरक्षी अणु में चार पेप्टाइड श्रृंखलाएं होती हैं। देखो इस डायग्राम में चार पेप्टाइड श्रृंखलाएं होती हैं, दो ये बड़ी वाली हैं, दो ये छोटी वाली हैं, ठीक है। दो छोटी जो लघु श्रृंखलाएं कहलाती हैं और दो बड़ी जो दीर्घ श्रृंखलाएं कहलाती हैं, इसलिए प्रतिरक्षी को एच टू एल टू के रूप में दर्शाया जाता है। हमारे शरीर में विभिन्न प्रकार की प्रतिरक्षी उत्पन्न किए जा सकते हैं, जैसे कि आई जी ए है, आई जी एम है, आई जी ई है, आई जी जी है। कुछ उदाहरण है, एंटीबॉडीज हैं ये सारी, है ना। एक प्रतिरक्षी का कार्टून ऊपर दिया गया है, ये ऊपर वाला कार्टून आपको दिख रहा है इस डायग्राम में ऊपर, ये वाला डायग्राम की बात कर रहा हूं, है ना। ये प्रतिरक्षी रक्त में पाए जाते हैं, इन्हें तरल प्रतिरक्षा अनुक्रिया ह्यूमरल इम्यून रेस्पॉन्स कहा जाता है। अभी मैंने आपको बता दिया, देखो तरल के अंदर कौन आता है आपका बी लिम्फ, बी लसिकाणु आता है, और बी लसिकाणु क्या बनाता है, एंटीबॉडी बनाता है ना। चलो, यह दो प्रकार की प्रतिरक्षी माध्यित प्रतिरक्षी माध्यित उपार्जित प्रतिरक्षा अनुक्रियाओं में से एक है। दूसरे प्रकार की जो अनुक्रिया वो क्या है, कोशिका माध्यित है, जिसमें टी लसिकाणु काम करता है, ठीक है। कोशिका माध्यित है जिसको सीएमआई कहते हैं शॉर्ट में, सीएमआई का मतलब सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी, ठीक है, कहलाती है। टी लसिकाणु सीएमआई की माध, का माध्यम बनती है, जो सीएमआई सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी, इसमें कौन आता है, टी, टी लसिकाणु आता है, ठीक है। जब हृदय, नेत्र, वृक्क, यकृत ये सारे अंग जो है जब काम करना बंद करें, संतोष, संतोषजनक रूप से काम करना बंद कर देते हैं, तो एकमात्र उपचार क्या होता है, प्रत्यारोपण होता है, ठीक है, प्रतिरोपण होता है, जिससे रोगी सामान्य जीवन जी सके। तो क्या करना था, ट्रांसप्लांट करना पड़ता अपन को, ना, कि अगर किसी का भाई लीवर वगैरह ये खराब हो जाए, किडनी वगैरह खराब हो जाए, तो क्या करना, एक ही पास ऑप्शन होता है कि वहां पर क्या करें अपन किडनी ट्रांसप्लांट करनी पड़ती है, ठीक है, या फिर लीवर ट्रांसप्लांट करना पड़ता है। किसी उपयुक्त दाता की तब अपन क्या करते हैं, किसी उपयुक्त दाता की तब तलाश शुरू होती है। ऐसा क्यों है कि प्रतिरोपण के लिए हर किसी दाता को अंग, क्या अंग नहीं ले सकता कि भाई किसी भेड़ का अपन ने लीवर निकाल के इसमें डाल दिया इंसान में, नहीं, ऐसा नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? टी लसिकाणु बैठा है ना, वो क्या करेगा, रिजेक्ट कर देगा उसको, खुद की कोशिकाओं में दूसरे कोशिकाओं में पता लगा सकता है वो, और पता लगा लेगा कि ये तो भाई किसी दूसरे जानवर की कोशिका आ गई, रिजेक्ट मारो यार उसको, तो ठीक है, रिजेक्ट कर देगा उसको, ठीक है। चलो, किसी भी स्रोत, पशु, अन्य प्राइमेट या किसी भी मानव का निरोप ग्राफ्ट नहीं लगाया जा सकता। किसी भी इंसान का भी अपन, किसी भी, ऐसा नहीं किसी इंसान का भी अपन क्या है, कोई अंग नहीं लगा सकते। क्यों नहीं लगा सकते? उसको पता लग जाएगा, टी टी जो लसिकाणु उसको पता लग जाएगा कि ये तो अपने शरीर का है ही नहीं, ठीक है, क्योंकि वे देर सवेर नकार दिए जाएंगे, ठीक है। क्यों, क्यों कोई भी निरोप प्रतिरोप लेने से पहले ऊतक का मिलान करना पड़ता है। क्लोज रिलेटिव जो है, जिस जो पेशेंट है उसके क्लोज रिलेटिव को देखा जाता है, और क्लोज रिलेटिव जो है उनमें से अपन क्या करेंगे, देखेंगे किसके टिश्यूज जो है वो मैच कर रहे हैं, टिश्यूज कुछ परसेंट मैच करेंगे तो उसका क्या करेंगे अपन, ट्रांसप्लांट करेंगे, उसकी लीवर या फिर उसकी किडनी जो है अपन ट्रांसप्लांट करेंगे, ठीक है।
इसके बाद भी रोगी को शेष जीवन भर प्रतिरक्षा निरोधक इम्यूनोसप्रेसेंट जो दवाइयां हैं वो लेनी पड़ेंगी, जो प्रतिरक्षा निरोधक है वो दवाइयां लेनी पड़ेंगी ताकि प्रतिरक्षा जो तंत्र है उसको कंट्रोल में रखा जाए। अगर प्रतिरक्षा तंत्र, अगर वो दवाइयां नहीं दी जाएंगी ना उस पेशेंट को, चाहे अपन ने कितने ही टिश्यू मैच कराए हों, फिर भी क्या है अपना जो इम्यून सिस्टम है वो पहचान लेगा कि यार ये वाला अंग तो अपने शरीर का नहीं है, इसको रिजेक्ट करो, रिजेक्ट करो, इसको बाहर निकालो, इसको खत्म करने की कोशिश करो। इसलिए क्या करना पड़ता है, ऐसे पेशेंट जिसके अंदर ट्रांसप्लांट हुआ है कोई भी ऑर्गन, उनके अपन ने क्या, अपन को क्या देना पड़ता है, उनको देना पड़ता है अपन को इम्यूनोसप्रेसर, सप्रेस, इम्यूनोसप्रेसेंट एजेंट देने पड़ते हैं, ठीक है, इम्यूनोसप्रेसिव एजेंट देने पड़ते हैं, ठीक है। और इससे क्या है, उनका इम्यून सिस्टम जो है वो सप्रेस रहता है, निरोधक है ये, ठीक है, उसको निरोधक करती है, कंट्रोल कर, करती है ताकि इम्यून सिस्टम अपना बढ़िया से काम ना कर सके, ठीक है। बढ़िया से काम करेगा तो वो पहचान लेगा ना, इंसान को जिंदा रखना है ना। चलो, शरीर स्वयं और पर में भेद करने में सक्षम होता, बता चुका हूं यह बात। और कोशिका माध्यित प्रतिरक्षा अनुक्रिया निरोप को अस्वीकृत करने के लिए उत्तरदायी है। और आपकी जो कोशिका माध्यित प्रतिरक्षा में कौन काम करता है, टी लसीकाणु काम करता है। समझा दिया मैंने आपको। चलो आगे बढ़ते हैं। हम्म, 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 चलो एक ये वाला लास्ट टॉपिक करेंगे आज और फिर अपन कल करने वाले हैं। सक्रिय और निष्क्रिय की बात करते हैं। अभी करें या फिर कल करें यार, चलो कल ही करते हैं फिर, अभी मेरा मन नहीं है, ठीक है। समझ में आया या नहीं आया आज का लेक्चर, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताना। वीडियो पसंद आया लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ में शेयर कर देना। बाकी मिलते हैं अगले लेक्चर्स के अंदर, और वीडियो को लाइक जरूर से कर दिया करो यार, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिया करो। डिस्क्रिप्शन में ऐप का और Telegram चैनल का लिंक दे रखा है, वहां पर ज्वाइन जरूर से कर लेना। बाकी मिलते हैं अगले लेक्चर्स के अंदर, तब तक के लिए पढ़ते रहो।